पुपलिक महा नगर के लाव नगर में उबस्तित सभी सम्माने लिए लागरिक करी हो मैं आज सभी को ग्रापती उस्टी बहुत पढ़ाई देता हूँ शुबकामनाए वर्षे करता हूँ शुबकामनाए वर्षे के लिए इस्टावना का तारिख वो आपने यहां किया है वो आगे भी इस तरह से नियामित रूश से चलता रहे है आप सब इस दुर्वक्ती मंदल के भावना के साथ दूरे रहे हैं और भारत में एक महान राश्मवादी चिंदक, लिचारण और हमारे देश के लेता है शुबकामनाए वार्ष हजारा धिलब में यह सुद्वक्ती की आपसा हमारे देश में कराई है वो देश एक देश में पुरा होगा एक्दी मैं इस वर्षे साथना करता हूँ आप सभी नागरिक बंद्वों से इस बात की समय मानता हूँ कि मैं आपसे बहुत अच्छे पे करना भाशा को बात मुद्वक्ताई इसलिए करना रिंदी मिला कर आपसे का बात परोगा मुझे इस जुबकापी मंदल के आयोजन में जो विशय दिया है आपसे सम्दाज करने का वो विशय है कि लोकमाने शुरी बाल गन्रादर के लखने गणपती आंतोलन या गणे शुबकाप का अभ्यान हमारे देश में क्यों चलाया कैसे चलाया उसका हमारे देश को क्या उपलक्ती हुई है और ठाज हमारे देश में यह किस वरुष में एकफात है आप सभी जानते हैं कि बारे देश में गने शुबका तामाजी क्रूप से जो आयोजन शुरू हुआ वो शुरी लोकमाने के लखने बहुत प्रयासन के बात हुआ श्री लोक्मानिक लख में अठारे सो चौरानवे के साल में ये गणपती उन सबसा आयोजन शुरू किया 1894 में श्री लोक्मानिक लख में इसको क्यों शुरू किया कारण उसका क्या था और हार उसका क्या था हमारे जमाने में हमारे जुश में एकीन 94 में अंग्रेजों सी सरकार चल उठी और अंग्रेजों सी सरकार में भारत देश में एक नियम बना रहा था कानून बना रहा हूँ वो ये चिए भारती नागरी एक टाख किसी इस्थान पर एकवस्स नहीं होसकिest उसके लिए उन्होंने एक कानून बना दिया और वो कानून में भारत के नागरिक पाँच की संध्या में हरी नागरिक एक साथ कहीं भी नहीं जा सकते एक साथ कहीं आ नहीं सकते अगर कहीं पर बिटिश पुलिस अंग्रेजों की सरकार की जो सेना होती थी वो भारत्य नागरिकों को समूह में देख दे तो निश्यपूप से उनको पुलिस अरफ करती थी जेज्ञा डालती थी और उसके बाद उनके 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 भेलकर अत्याचार कुछा और वो सेना अगरिजों की सरकार थी उनीटा कानूम अग responsMacवूण फिल फोगी होते थी और भारत्य नागरिक ंमरेजी पुलिस पैस्याचार के विरुद बेब कोई शिकायक करें तो अधालत में वो शिकायक नहीं जाती थी क्योंकि एक जग अंग्रेज होता था ऐता माहौल पूरे देश में बना हुआ था हमारे भारत देश में सन 1875 में 1875 में एक महान जप्सी हुए से शेह बंकिम चंडर चटो पाध्याई जी उन्होंने एक गीट लिखा था 1875 में वो गीट का नाम बंदे मातरम तो बंदे मातरम जीट को गाने पर भी अंग्रेज सरकार में पाधन भी लगा रखिए भारतिय लागरिक यदि बंदे मातरम जीट गाएंगे तो अंग्रेजों की पुलिस उनको जेव में पकड़ के बंद कर देगी ऐसा कानून था तो एक साथ हमें एकत्वित नहीं आ सकते थे कोई सामू ही कारिक गर नहीं सकते थे बंदे मातरम जीट नहीं गा सकते थे ऐसे कड़े प्रतिवंद हमारे देश पर अंग्रेजों ने लगाए रखिए थे और उसमें अंग्रेजों के खिलाफ जो भारत का आंदोलन था स्वातस्त्र आंदोलन था उसके सबसे बड़े नेता से श्री तिदर उन्हों में अंग्रेजों की सरकार के ये जो प्रतिवंद थे ये जो पाबंदी थी इसको निरस्त करने के लिए एक योजना बनाई और उन्होंने ये तैय किया कि अगर अंग्रेज सरकार पाँच या पाँच से ज़्यादा लोगों पर पाबंदी लगा रही है तो कोई ऐसा आयोजन शुरू करना चाहिए जो अंग्रेजों की सरकार के इस कानून को भंग करे और नाग्रिकों के मन में शक्ति आये दर निकल जाये अंग्रेजों की सरकार का जो गए है वो भारत के नाग्रिकों के मन से निकलना चाहिए ऐसा सोचकर उन्होंने ये गरेश उस्तम शुरू किया 1894 के पहले हमारे भारत देश में गरपती उस्तम होता था गरेश उस्तम होता था लेकिन वो घरों में होता था परिवार के अंदर होता था परिवार के लोग मिलकर गरपती उस्तम मनाते थे पहली बार श्री लोकमा निबाल गंजाबर किड़क में 1894 में पुने के शनिवार वाड़ा में पहले गणपती की इस्थाफना की उखी थी आप जाहते हैं कि पुने एक बहुत बड़ा शहर है पुना महाराष्ट में वहाँ पर एक बड़ा इस्थान है शनिवार वाड़ा इस शरिवार वाड़े में पहले गणपती के इस्थापना हुई थी 1894 में और वो इस्थापना दोयम श्री जोपमांग किलक में अपने हातों से की थी और उस इस्थापना में एक गणपती मंडल उन्होंने बनाया था शरिवार वाड़ा गणेश मंडल वो भारत का सबसे पुड़ाना गणेश मंडल है तो गणेश मंडल के खारी करता हूँ तो उन्होंने एक संकल कराया कि हम ये गणेश उस्थाप का पर्व दस दिन तक बनाएंगे अगरेज पुलिस अगर हमें गिरफतार करेगी तो हम जेज में जाएंगे लेकिन गणपती उस्थाप को हम जरूर मनाएंगे और ऐसे करके ये गणेश उस्थाप की शुरुवात हमारे देश में हुई और सुभागी से क्या हुआ 1994 का पहला जो गणेश उस्थाप शनिवार वाड़ां में हुआ तो अंग्रेश पुलिस थोड़ी परेशान हुई क्योंकि जो गणेश उस्थाप को बनाने वाले कारिकरता थे उनको वो पकड़ नहीं सकते थे कारण ये था कि वो धार्मे गटिविधी में शामिल है राजिने से गटिविधी में अगर वो शामिल होते कोई पुलिस उनको अरेस्ट करती लेकिन क्योंकि वो धार्मे सक्विधी में शामिल के इसलिए अंग्रेश पुलिस में उनको अरेस्थ नहीं किया और पूरे दस दिन तक वो गणपती उस्तव चला 1894 में 1894 में October 20, 20 October से लेकर 30 October सक ये कारिक्रम आयोजित हुआ था स्वयम श्री लोकमा नितिलक उस व्यक्ष्यान में फाजिर रहते थे, कुछ उसमें शामिल होते थे और बड़े-बड़े वक्ताओं को वो उसमें बुलाया करते थे एक दिन का व्यक्षान हुआ तो उसमें उन्होंने कलकत्ता से एक बहुत बड़े नेता को बुलाया उनका नाम था श्री विपिन चंद्रपाल 20 अक्टूबर 1894 के पहले व्यक्षान में विपिन चंद्रपाल वहाँ आए 21 अक्टूबर का दूसरा व्यक्षान हुआ तो उसमें श्री लोकमाने तिलक में उत्तर भारत के बड़े नेता को बुलाया श्री लाला लाज को सगाए वो 21 अक्टूबर को आए फिर तीसरे व्यक्षान में उन्होंने आपने नाम सुना होगा कि हमारे भारत देश में पुने शहर में तीन महान क्रांटिकारी पैदा हुए एक भाई के रूप में तीन भाई एक साथ एकी परिवार में क्रांटिवीर के रूप में जनम लिया वो थे श्री चाफेकर बंदू तो तेवी सक्टूबर को व्यक्षान चाफेकर बंदूओं में जो सबसे अंध्रक थे बड़े थे उनका हुआ फिर चौदी सक्टूबर को चाफेकर बंदूओं में दूसरे नंबर के जो उतके भाई से उनका हुआ एक श्री बाई क्रश्न चाफेकर एक दया क्रश्न चाफेकर ऐसे करके तीनों चाफेकर बंदूओं का व्यक्षान हुआ फिर उसके बाद शरी रोकमानी तिलेट में मुंबई से एक बड़े मेता को बुदाया उसका नाम था फिरोश शाह मेता उनका एक व्याठ्चान हुआ और इस तरह से ज़ दिल लगाता व्याठ्चान माला चली गणपती उसका हुआ व्याठ्चान माला चली इतने भी बड़ता वहाँ पर व्याठ्चान देदी के लिए आए पहले गणपती उसका में सबका जोर ये था कि बगवान गणेश हमारे देश को आजानी दिलाए उन्ने के लिए आते थे उन्ने उन्नोंने देशवक्ती की भावना राष्षवक्ती की भावना पूरे जाक्यानों के मार्जयंदे भरने का कांश शुरू किया थे परिणाम क्या हुआ पुणे के दोखो में गणपती आयगन के लिए उस्ताह पैदा हुआ और 1894 में पहले गनपती की स्थाफण पुने मैं शरिवार वड़ा में अलिय वर्ष 1895 में पूरे पुने में 11 गनपती मंदल बने एकी वर्ष के और ग्यारे गणपती इस्थाफित हुए उसके बाद 1896 में 1731 गणपती इस्थाफित हुए 31 फिर उसके बाद 1897 में पता चला 100 से उपर गणपती हो गए फिर इस तरह से ये संख्या बढ़ती गई और 1898 तक आते आते पुणे से बाहर मुंबई में पुणे से सोड़ा आगे जाकर एहमत नगर में फोरे के नहाधिब पूरे बिजर्द में यह पेंता ही गएा गणपती उसका और पुणे और पुणे के आजू-ाजू के महराश्ति के सारे बड़े शहरों में ये गणपती की इस्थातना जैसे जैसे बढ़ती गई वैसे वैसे भारत देश के लोगों में छेतना भी बढ़ती गई फोड़े दिन के बार पता चला कि संपूर महराश्ट राज्य में गणपती आ गई और गणश योट्सक बहुत जोर शोर से मनाना शुरू हुआ जो आयोजन करते हैं इसका मुख्यों जो आतुदेश है वो भारत का स्वराज्य प्राप्ती करना है आजादी करना है बिना आजादी के गणेश उस्तम का कोई अर्थ नहीं है हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम रहे और हमारे देव देश के अंदर है तो इस तरह से वो भी गुलामी में है पहली बार लोगों ने श्री लोक्मान इस लगके इस उद्वेश को और इस वपने को बहुत गंबीरता से समझा उसके बाद एक दुर्गटना हो गई हमारे देश और वो दुर्गटना ये थी 1904 में 1904 में एक अंग्रेज अधिकारी था जो गवर्णे वोईसराई की हैंदियत में आया था उसका प्रमोशन हुआ था उसका नाम था करजन ये बंगाल का वोईसराई बना था बंगाल का वोईसराई बनने के बाद इस करजन में एक बहुत खतरना कांच च्या था उसमें क्या किया था बंगाल राजी को दो भागों में बांट दिया था जो हिस्ते कर दिये बंगाल के और उसके लिए एक काईदा बनाया और उसका नाम दिया उसने दिवीजन ओफ बंगाल एक्ट, बंगाल का उबाटने का कानू, करजन नाम के इस अंग्रे ज़दिकारी ने किया, बंगाल उस समय भारत देश का सबसे बड़ा राज्य था, आज हमारे भारत देश में करनाटर, कमिलनाडू, केरत जैसे 35 राज्य हैं, हुबर सई राज्य हैं आज से लगवर्ण देश में सिर्फ चार राज्य थे, एक बंगाल था, दूसरा मद्राथ राज्य था, उसको अंग्रे जी में प्रेसिदेंटी कहा जाता था, बंगाल प्रेसिदेंटी, मद्राथ प्रेसिदेंटी, और एक तीसरा था मुंबई प्रेसिदेंटी, और चोथ भारत का बचा हुआ हिस्सा जिसको नौर्थ वेच्ट प्रेंटियर के नाम से जाने दाथा पूरा उस्तर भारत बंगाल प्रेसिदेंसी का उस समय में क्या मतलब था सरल माहिती देश बंगाल का उस समय 1904 में सन 1904 में एक ही अर्थ था पूरा बिहार राज्य पूरा आतान बंगलादेश अलग नहीं हुआ था तो पूरा बंगाल बंगलादेश को मिलाकर पूरा आतान उडिसा का तीच चौथाई भाट और उसके बाद आतान के ऊपर के भारत के जो छोटे राज्य हैं हरुनाचल प्रदेश है सिक्किम है नागलेंड है मिजूरम है मनीपुर है य ये पूरा मिदाकर बंगाल राज्य था अंग्रेजों ने उस समय इसको दो हिस्वों में बाटा इस्ट बंगाल एंड वेस्ट बंगाल पूरवी बंगाल पश्यमी बंगाल उस समय बंगाल का जो टोटल पॉपुलेशन था कुल लोग संक्या कुल जन संक्या वो करीब साथ कोटी था है यह और कोटी नागरि भंगाल में रहते हैं सैवन करोड़ अब यह बंगालców को पट्वारा हुआ इसमें क्या हुआ जो वेस्ट बंगाल thहा हुं हिंदों के लिए और लिए और एस्ट बंगाल are Emir ने जर इस्ट बंगाल में आधिए ऐसकार ठास मूर को भी एमबस लक्ष नागरिक पीस बंगाल गा और बाकी जो चार कवरो बीस लाख नागरिक थे वो वेस बंगाल गा तो हिंदू और गुप्रमान संब्रदाई के आधार पर पहली बार अंग्रेजों ने भारत में बटवारा किया और ये बटवारा जब हुआ तो सारे भारत देश में इसका विरोध हुआ और विरोध क्यों हुआ संब्रदाई के आधार पर आप देश का अगर बटवारा करते हैं किसी राच्टी का बटवारा करते हैं तो भयंकर मारा मारी हो में वाजे है तो श्री लोक्माने तिलक में सबसे पहले इसका विरोध किया और 1905 में श्री लोक्माने तिलक में एक आदेश जाई किया भारत के लागरिकों के लिए कि अगर अंग्रेजों की सरका भारत के एक बंगाल नाजिपा संस्रदाय के आधार पर बटवारा करती है तो यस अंग्रेज सरकार को हम भारत में अब रहने नहीं देगे चलने नहीं देगे और उन्होंने ये गोशना कर दे श्री लोक्माने तिलक के एक दोस्त थे मित्र थे विपिन चंदरपाल जो उस समय बंगाल के सबसे पड़े मेता थे ऐसे ही श्री लोक्माने तिलक के एक मित्र थे श्री अर्विंदो घोश जिनको आपने ज्याना होगा जो बारत में सन्यासी हो गए और पांट चेरी में उन्होंने आश्रम बना लिया और वही पर आखरी जीवन उनका बीता तो श्री अर्विंतो घोश और विपिन चंद्रपाल सुरेतरनाग बनर जी उमेश चंद्र बनर जी व्योमेश चंद्र बनर जी सतारा शंकर बंदो पाद्या ऐसे एक-दोने इस तैकोनो वंगाल के नेचा श्री तिलक के पास मिलने के लिए पूरे में आये और तिलक के सामने उन्होंने कहा कि आप मुने क्या करना चाहिए श्री लोगमानी तिलक ने कहा कि पूरे बंगाल में आपको श्री गड़पती के नाम पर उस सब शुरू करना चाहिए तो जो देदा आये थे हुनोंने कहा कि हमारे राज्य में बंगाल में गर्पती उससरा तो कोई मनाता नहीं है और गणेश भी को बंगाल में कोई जादा प्रभाव भी नहीं है तो लोगमारे जिलक ने पुछा फिर आप बताईए आपके यहां किसका प्रभाव है तो उन्हें का जो नव दुर्गा होती है उसका बंगाल में बहुत असर है तो श्री गिलग ने का कि ठीक है मैं यहां महाराष्ट में गणेश उत्मव करता हूँ आप बंगाल में दुर्गा उस्तव शुरू करें और इसके साथ संविकन बनाई है और अंड्रेजों की सरकार के खिलाब के रहने लड़ना तो इस तरह चर्श्री लोगमा के किलग के प्रयातों से पूरे बंगाल में 1905 से 1905 से दुर्गा उस्तव शुरू हुआ जो आज तक चला रहा है और भारत की अनेक राज्यों ने फैल गया है तो बंगाल में दुर्गा उस्तव, महराश्ट में गणेश उस्तव अहता जब काम शुरू हुआ तो लाखों लाखों कारिकरता श्री तिलक और वितिल चंद्रपाल के साथ इकथे होई फिर इन कारिकरताओं को लोगमाली तिलक ने एक संदेश दिया कि गाओं गाओं जाना, गली गली जाना और अंग्रेजों की सरकार में बंगाल का बटवारा किया है हिंदू बुसल्मान की आथार पर इसका विरोध करना है तो श्री तिलक के जो कारिकरता होते थे वो पूछते थे कि आप पता हिए विरोध का तरीका क्या है तो श्री तिलक ने उन सब को बोल रखा था कि देखो, अंग्रेजों की सरकार भारत में सबी तक चलेगी जब सक अंग्रेजों का माल भारत में दिखेगा आप जानते हैं कि अंग्रेजों की सरकार इस इंडिया कंपणी की मदद से चलती है और इस इंडिया कंपणी की वस्तुएं भारत में दिका करती है तो श्री दिलग ने कहा कि इस इंडिया कंपणी की वस्तु जबतर भारत में दिखे भी अंग्रेजों को मुनाफ़ा मिलेगा और जब तक उनको लाब होगा तब तक वो भारत में सरकार चलाएंगे तो हमें एक ही कारे करना है कि गाउं गाउं जाकर अंग्रेजी इस इंडिया कंपनी की जो जीत रस्तों में बिखती है इनका वहिशकार कराता है और ऐसे करके 1905 में 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ और वो बंगाल का जो विवाज़न हुआ था उसके विरोज में शुरू हुआ श्री तिलक ने पूरे बंगाल का प्रवाद किया जोटे जोटे गाउं में जाकर उन्हों है व्याट फ्रेंग ये तिलक के साथ अर्विंदो घोष गाउंगाँ गए अर्विंदो घोष के साथ टारा शंकर बंदो पाठ्यार बहुत बड़े साहित्तिकार लेको गाउंगाउंगाँ गए श्री भंकिन चंडी चट्टो पाठ्यार जिनोंने बंदे मातरं घीत लिखा वो श्री लोत्मानि ट्रिलक के साथ गाउं गाउं गई और इस तरह से बहुत बड़े नेताओं की तीम तर्यार हुई उन्होंने पूर बंगाल में स्वदेशी की लहर पेड़ा करें परिणाम क्या हुआ कि ये स्वदेशी अंदोलन 1905 में 1905 में जो शुरू हुआ दो बर्ष के बाद इसका इतना असर था कि बंगाल में अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपोनी का सामान बिखना बंदो गया उनका कापर बिखना बंदो गया इस्ट इंडिया कंपोनी की उस समय भारत में शक्कर बिखती थी शुगर क्योंकि शुगर भारत में बनती नहीं थी वो इंग्लेइन से आती थी तो शुगर बिखना बंदो गया और इस वदेशी अंदोलन का इतना असर हुआ पूरे बंगाल में कि जो मिठाई बनाने वाले लोग है स्वीज बनाने वाले लोग उन्होंने शक्कर इस्तेमाल करना बन चर दिया गुण से मिठाई बनाना शुरू कि इतना प्रभाव था उसके बाद हमारे भारत देश में उसका में ब्लेट नहीं बनता था ये बात है 1905 की 1905 ब्लेट नहीं बनता था इंग्लेंड से ब्लेट आता था भारत में तो जो सैलूल चलाने वाले लोग होते थे वो अग्रेजी ब्लेट का उप्योग करते थे श्री लोग्मा निटिलक ने जब उनको अपील किया कि आप ये अंग्रेजी ब्लेट बापर ना बंद कर दो तो सभी तैलूल चलाने वालों ने अंग्रेजी ब्लेट का मरिश्टा चला अब समस्या आई कि शेव कैसे करना ब्लेट तो नहीं है तो उदोने एक इंट्रूमेंट बनाया जो आज तक इस देश में चलता है हम लोग हिंदी में उसको उस तरह कहते है कंडर में क्या कहते है मुझे बादूम नहीं है उसको बहुत अच्छे से शार्प करके उसके शेव बनाई जाती है ब्लेट का उसमें इस्टेमाल नहीं होता ये लोगमा नितिलक में शुरू कराया इस देश उसके बाद हमारे भारत देश में उस समय टिटर्जन पाउडर नहीं बनता हमारे भारत देश में टिटर्जन पाउडर नहीं बनता वो इंकलेट से इंपोर्ट होता था तो श्री लोगमा नितिलक में लॉंड्री चलाने वालों को अपील किया कि अंग्रेजिक इटर्जन पाउडर की इस्तेमाल नहीं करना है तो भारत के लॉंड्री चलाने वाले सभी लोगों ने मिट्टी से कापड धोना शुरू कर दिया जमीन की मिट्टी से यह जो ब्लैक बटम सौयल होती है इसको इस्ते करके कापड धोने का एक अभियान पूरे देश में शुरू होती है इसी तरह श्री लोकमन इटिलक ने भारत के लोगों को अपील किया कि किसी भी घर में परिवार में विवाह होगा तो वर्प और वगू शरीर पर अंग्रेजी वस्त्र धारन नहीं करेंगे तो कौन से वस उप्योग करेंगे और वर्वदू दोनों जिनका विवाह कराने वाला पंडित है पंडितों का एक बहुत बड़ा संद बनाया श्री तिलक ने और उनने कहा कि आप उस वर्वदू का विवाह कराईए जिसके शरीर पर खादी के वस्त्र होंगे या कोटन के वस्त्र होंगे अंग्रेजी मस्त्र अगर पहने हुए बर वदू है तो उनका वैश्कार कर दीजे परिणाम ये हुआ कि बर और वदू में भी कौटन पहनना शुरू कर दे इस तरह से श्री सिलक ने भारत के अनेक अनेक समाज के लोगों को इकठा करना शुरू किया और शिलक के साथ लाला लाजपत्राई ने उत्तर भारत में बहुत बड़ा ऐसा ही अवयान चलाया आप पूछेंगे कि इस अवयान का अंतिम फनशुरूती क्या हुआ इस अवयान की सबसे बड़ी फनशुरूती ये हुई कि 1905 से 1905 से लेकर 1911 के बीच में ये वर्ष के अंदर संपूर भारत देश में इस इंडिया कंपणी की वस्तुएं बिखना बंदो गया इस इंडिया कंपणी का खप्रा बिखना बंदो गया उनका ब्रेक बिखना बंदो गया इस इंडिया कंपणी की शुगर बिखना बंदो गया इस इंडिया कंपनी का डिजर्जन पाउडर देखना बंदो गया जो कुछ भी इस इंडिया कंपनी देखती थी वो सब बत्वे देखना बंदो गया लोगों ने संकल प्रेगा शुरू किया आपको तो सुनकर आश्यर होगा कि जह दिर आपने यहां गड़पती मंदल इस्थाफित किया है लव नगर में श्री लोग्मा ने जिड़कने संपू भारत देश में ऐसे सेक्रों गड़पती मंदल इस्थाफित किये हरे गड़पती मंदल के कारिकरपाओं को वो शपत दिलाते थी प्रतिग्या कराते थी गड़पती मंदल इस्थाफित हुआ अफिर उसके बाद एक शपत ग्रहन समारों होचा था प्रतिग्या समारों होचा था उसमें पहली प्रतिग्या ये होती थी कि हम भारत देश के स्वराज प्राप्टी के लिए कारिकरेंगे और दैव्पती हमारे आराजे देव बनेगे हम स्वराज प्राप्टी के लिए काम करेंगे दूसरी प्रतिग्या होती थी कि भारत में स्वराज प्राप्टी करने के लिए स्वादेशी का वरण बहुत आवश्यक है इसलिए हम जीवन परियंद स्वदेशी वर्त धारें करेंगे और कभी कोई अंग्रेजी वस्तु का प्रयोग नहीं करेंगे फिर तीसरा संकत होता था कि अंग्रेज सरकार धर्म और संप्रदाय के आधार पर भारत को बांट रही है हम धर्म और संप्रदाय के आधार पर कभी जगड़ा नहीं करेंगे हिंदू मुसल्मानों से नहीं लड़ेंगे मुसल्मान हिंदूं से नहीं लड़ेंगे ऐसी ग्यारे शपत दिलाई जाते हैं और वो ग्यारे शपत लेने वाले कारे करता गणपती आंडोल के सबस्थे होते से उस में से एक शबत होती थी कि व्यतन जीवन में कभी नहीं करेंगे शराद नहीं पिएंगे तिगरेट नहीं पिएंगे भीडी नहीं पिएंगे भुटका तंपा को कुछ नहीं खाएंगे और अपने को पवित्र बनाएंगे ताकि स्वराज प्राप्ती के लिए लड़ सके। ऐसी शपत दिलाकर श्रीक दिलत कारी करताओं को पक्का बनाते हैं और धीरे धीरे आप सुनकर आश्चरी करेंगे 1905-1905 सही अभियान शुरू हुआ 1911-1911 में स्वदेशी आंदोलन और गणेश रोप्तव के कुल कारी करताओं वंद कोटी इंपत लक्ष हो गए एक करोड बीस लाग उस समय भारत का जो टोटल पॉपुलेशन था वो इंपत कोटी था 20 करोड भारत माती से 1905 में और उसमें से वंद कोटी वंद कोटी इंपत लग श्रेक करोड बीस लाग कुट के सारी करताओं लोकमाने तिलक बाल गिंगादर तिलक लिविविंच अंद्रफाल लाला लाजपत राई के साथ सांग करनों है गणेशोस्ताव के मात्यम से इसनी बड़ी कारिकरताओं की पोज उन्होंने इकटी की अंत्यम परिड़ाम क्या हुआ 1911 में जब ब्रिटिश गवर्मेंट का सब कुछ बीचना यहां बंद हो गया तो ब्रिटिश पार्लेमेंट लंदन में बहुत तकलीफ आए क्योंकि यहां से धन लूट कर इस इंडिया कंपनी लेके जाती थी उनका माल बिखता था वो पैसा लंदन जाता था जब यहां माल बिखता बंद हो गया तो यहां से पैसा लंदन जाना बंद हो गया तो ब्रिटिश पार्लेमेंट में जहुत तकलीफ की इस्तिती आई उस समय ब्रिटेन का राजा था उसका नाम था जॉर्ज पंचन उसमें बिटिशग पार्लिमेंट का एक special बीपी दिब उलाया और उसमें ये कहा कि भारत देश में ऐसा क्या हो रहा है कि अब बिटेश के पैसा आना बंद हो गया तो बिटिश पार्लिमेंट के MP ने जॉर्ज पंचन को कहा कि भारत में एक बड़े नेता है श्री लोकमाने टिलर उन्होंने गड़े शोच्व का एक अवियान और स्वदेशी का अंदोलन शुरू कर दिया है और उसके कारण अब अंग्रेजी वस्तु है भारत में बिखना बंद हो गई है इसलिए इंग्लेंड में पैसा आना बंद हो गया तो जॉर्ज पंचम इतना परिशान हुआ उसने कहा कि ये लोकमाने टिलर कौन है तो उसके जो ऑफिसर से उन्होंने समझाया ऐसे ऐसे एक वक्ती है पुढे के पास उनका जल्पिस्थाल है कारेशन के उनका पूरा भारत देश है और उनके पास बंद होशी इस पास लक्ष कारे करताओं की बहुत बड़ी आर्मी है तो जॉर्ज पंचम ने पूछा कि ब्रिटेन की आर्मी भारत में किसनी है तो जॉर्ज पंचम को उत्तर मिला कि जो ब्रिटेन आर्मी भारत में है वो मैक्सिमम मूर लक्ष आईवड से साविर है 3.5 लक्ष की आर्मी है और उन्होंने कहा कि रोटमाली तिलक की आर्मी किसकी बड़ी है अगर तो उन्होंने कहा कि व्रॉटर इस लख की आर्मी है तो जॉर्ज पंचम मने कहा कि उसका कमंडरिंची एक ग Wikipedia किसी बड़ी आर्मी है मैं उसको देखना चाहता है तो प्रिटिश पार्लेमेंट से कहा कि और आर्मी अगर देखनी है तो आपको भारत जाना पड़़ा तो उसमें का घीक है मेरी भारत यात्रा का कारिक्रम बनाओ तो दिसंपर में 10 तारीक को जोर्ज पंचम भारत आया दिसंपर 10 1911 1911 10 दिसंपर को जोर्ज पंचम भारत आया ये देखने के लिए कि स्वदेशी आंदोलंकी गणपती आंदोलंकी आर भी कितनी बड़ी है उस जम्राने में आप जानते हैं कि हवाई जाज नहीं चलते थे पानी के जहाज से यात्रा होती थी शिव का आना जाना होता था तो लंदन जाने के लिए बारत देश में दो ही इस्थान थे और लंदन से आने के लिए भी दो ही इस्थान थे एक था वो कलकता और दूसरा था सूरत सूरत में बहुत बड़ा बहुत बड़ा पानी के जहाज का पत्तन था और कलकता में बहुत बड़ा था तो कैलकता एक सूरत दूसरा तो जोर्ज पंचम को पूछा गया आप कहां उतरेंगे तो उनने का कलकटा उतरूंगा क्यों क्योंकि लोकमा ने चिलक्टे सही होगी और उनके कारिकरता सबसे ज़्यादा बंगाल में काम कर रहे हैं तो मुझे देखना है भू तो कलकटा उतरा लोकमा ने चिलक्ट को सौरी जोर्ज पंचम कलकटा आया ग्यारे दिसंबर को कलकटा में बहुत सारे लोगों ने उसको रिसीव किया जिल लोगों ने जोर्ज पंचम को भायत में पहली यात्रा पर रिसीव किया माने उसको आदर पूर्वक इस देश में स्वागत किया, उन में से सबसे आगी थे श्री रविल रनाट परगॉर, राजा राद मोहन ब्रॉय, और एक के घुमेश शंग्र बैनेर जी, और एक कुराने कॉंग्रेस के मेता जो माने जाते हैं कॉंग्रेस की साथ मा हो चुकी थी 1885 में तो एक घुमेश जो कॉंग्रेस के साथ मकद्यक्ष माने जाते हैं, इन सब लोगों ने राजा को हावकार किया, उसका स्वागत किया, राजा माने जौर्ज पंचम, और श्री लोकमा निकिलग, विपिन चंद्रपाल, और व्योमेश शंग्र बनर जी, सुरिपनाद इनरजी ये जो सारे मेता थे, जिनको हमारे इतिहास में गरंदल का नेता माना जाता है, इन्होंने जौर्ज पंचम का वहिश्कार किया, उन्होंने का हम जौर्ज पंचम का वहिश्कार करते हैं, हम उसके स्वागत समारों में नहीं जाएंगे, लेकिन कॉंग्रेस के अंद पहली बार जॉर्ज पंचन को स्वाज़ करते हुए एक गीत गाया गया जिसका नाम है जन्गरणवन अधिदायक जये है भारत भागय बिधाता इस शब्दों पे घ्यान देजिए भारत भागय बिधाता माने भारत के भागय को निरधरित करने वाला कौन? जॉर्ज पंचन और जितने ये गीत गाया दुर्भागे से उनका नाम वही श्री रभी दरनाट सेगो उन्होंने ही ये गीत लिखा और उन्होंने ही गीत गाया अब ये जो गीत है इसमें ज़्यादा शब्त बांगला के हैं और कुछ संस्क्रिप के शब्दे हैं इस पर जोर द्यावन ने में जन गर्ण मन मजाय है जन गर्ण मन संस्क्रिप और बागला दोनों में है तो इसका है भारत की जंता की तरफ से गर्ण मने छोटे छोटे लाजा और उनके प्रतिनिती हम सब भारत की जत्ता की तरफ से छोटे छोटे राजाओं की तरफ से जर्गरमन अधिनायक जये अधिनायक मने सुपर हीरो मने जोज पंचम आपकी जय करने के लिए यहां आए है जर्गरमन अधिनायक जये भारत भाग्य मिलाता बारत के आप भागे भी जाता हैं आपको बारत का भागे तरह करना है क्योंकि आपके हाथ में सब कुछ है फिर फिर पंजाव, तिंद, गुजिरात, मराखा, द्राभल उष्कलबन ये भारत के अलग-ज़न से रहें जिनका नाम उन्होंने लिया पंजाब सिंद गुजरात मराधा नामिड उसकल बनल विन्द हिवाचल यहुना गंगा उच्छर जलदी तरही तबुशुब नामे जागे भारत के ये सभी हिस्तों की रीजन की तरफ से हम भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं तबुशुब नामे जागे आपका नाम पूरे विश्व में हो तबुशुब आशिश मांगे अब भगवान से आपके लिए दुआई कर रहे हैं आशिश मांग रहे हैं गाये तब जय गाता हम आपकी जैजय कार करते ही रहेंगे जन्रल मंगल दायक जैए भारत भाध्य करते हैं अब समझ्या क्या घड़ी हो गई कि जॉर्ज पंचन को ना संस्क्रिप समस्थी दी ना बांगला ना उसको हिंदी आती है वो सुन तो लिया उसने अपने पड़ोश में बैठे अंग्रेजों से पूछा ये क्या गाना गाया तो अंग्रेजों ने उसका इंग्लिस करके उसको समझाया जैसे ही उसको पता चला कि ये गाना जॉर्ज पंचन के सम्मान में गाया गया है और उसको भारत का भागे विधाता बताया गया है वो इतना प्रफन हुआ इतना खुश हुआ कि उसमें लोगमा ने को सौरी रविन्य टैगोर को बुलाया और उनके इससे भी ज्यादा उसने एक मजाग की बात करी जो हमारे लिए बहुत शर्वनाग है उसने कहा कि मेरी बीवी ने मेरी आज तक इसनी प्रशंसा नहीं किये आपने तो उससे भी ज्यादा था रवीज नाच टैगोर गदगद हो गए तो ये जो पंचम था जॉर्ज पंचम इसने अपनी डाएरी में उनका नाम पता सब कुछ नोट किया और ये कलिकता से चलकर प्रशंसा पे डिलिया जॉर्ज पंचम यहीं जॉर्ज दिल्ली में इसमें एक बहुत बड़ा दर्बार गुलाए और उसमें छोटे-छोटे राजा माराजा सब लोग आए लेकिन दिल्ली में जो क्रांटिकारी थे गरम दल वाले लाला लाज पत्राए वाले वो नहीं गए उन्होंने वहां भी वहिशकार है तो दिल्ली में उस समय जो गवर्नर की हैसी हस्ते एक अधिकारी होता था उसको जोर्ज पंचर ने पूछा कि भारत में मुझे वो आर्मी देखनी है लोग मादे के लगती है मैंने सुना है एक करोर डीस लाग, वन करोर ट्रेंटी लेक उसमें सोल्जर है मुझे देखना है वो आर्मी कैसे काम करती है तो दिल्ली का जो गवर्नर था उसमें जोर्ज पंचर को समझाया कि ये आर्मी है, बिना बंदूख वाली है इनके पास कोई आर्म्स नहीं है आर्मी विदाउट आर्म्स उसमें जो टाइटल बताया आर्मी विदाउट आर्म्स है इनके पास कोई बंदूख नहीं है इनके पास कोई सल्पार नहीं है इनके पास कोई तोप नहीं है कोई बोड़डार नहीं है कुछ नहीं है लेकिन इनके पास जो दिल है जो इनका हिर्दय है वो इतना मुझ्रूफ है कि ये हमेशा भारत की आजादी और सुराजी की बात करते है तो उस्तन पूचा कि इस आर्मी के कुछ मेताओं से मुझे मिलना है तो गवर्नर और दिल्ली ने कहा कि इनका मेता तो लोगमाने की लखे और उन्होंने आपका वहिश्टार किया हुआ है इसलिए वो तो आपको मिलने आने वाले नहीं है आपको उनसे मिलने जाना हो तो मैं कोई व्यवथ्था दरूँ तो जोर्थ पंचम कहने लगा कि भारत में ऐसा भी कोई आजमी है जिसको राजा गुलाए और वो राजा के पास ना चाड़ उन्होंने निका यहां तो एक नहीं ऐसे करोड़ों आपको ममनते ही नहीं कि आप राजा है वो कहते हैं आप इंगलेंग के राजा होंगे भारत का राजा को एक ही है वो हमारा गर्पति वप्पा लोगमाने जिलटने सब कारी करता हों को समझा रखा था कि राजा अपना एक ही है वो है ज़ल्पति वप्पा इसी के सामसे जुकना इसी को बंदन करना इसी से आशीष मांगना और इसी से द्या मांगना बागी हमारा कोई राजा है हमारा राजा गांपसी है तो जब गवर्नर ने ये सुना दिया कि वो तो आएंगे नहीं उन्होंने पहिश्कार किया वैसे करोड़ों है अब आप जाना चाहों तो मैं विवस्था करता हूँ पुड़े जाना पड़ेगा आपको मिलने के लिए तो पुड़े के डिस्ट मजिस्ट्रेट जिला कलेक्टर को टेलीग्राम किया गया पुड़े का जिला कलेक्टर परेशान हो गया वो टेलीग्राम लेके श्री लोकमन तितक के घर गया श्री लोकमन तितक पुड़े में रहते थे शरिवारवाणा में ही उनका घर है आज भी वो घर सुरक्षित है आप जाके देख सकते पुणे का टिस्विक कलेक्सर भागा भागा वो टेलीग्राम लेके श्री तिलक के पास गया और टेलीग्राम उनको दिखाया कि आप से मिलने के लिए हमारा राजा चौर्ज पंचम पुणे आना चाहता है आप उनसे मिलेंगे पृष्री लोग्मा टिलक ने का मुझे राजा से मिलने की कोई गरज नहीं है वो आपका राजा है मेरा नहीं है आप उसके नौकर है आपको वो पगार देता है मुझे पगार भी देता है मुझे उससे मिलने की गरज नहीं है तो चलेक्टर ने समझा नहीं है वो आपको मिलने यहाँ आना चाहते है पूरे में तो दिलक ने का फिर ठीक है आप उनको यहाँ आने दो मैं मेरे गाउं चबा जाता हूं रत्नागरी श्री लोकमा ने दिलक का जन्मिक्थान रत्नागरी में है आप जानते है रत्नागरी के पास एक छोटन है तो मैंने का मैं मेरे गाउं चबा जाता हूं तो फिर कलेक्टर ने पूछा मेरी तो नौकरी चली जाएगी तो उनने का कि बहुत अच्छा है तुम्हारी नौकरी जाए तुम्हारे राजा की नौकरी जाए तुमने आफ़ इंदुस्तान छोड़ कर चले जाओ हमारा स्वराज हमें मिल जाए मैं तो यहीं चाहता तो कलेक्टर ने वापस तेलिग्राम कर दिया कि श्री लोकमान ने बिलक आपको मिलने तो बिल्कुल इप्छुप नहीं है तैयार नहीं है अब क्या करना तो अगरेज पुलिस को कहा गया कि आप लोकमान इजिलक को अरेस्ट करो और अरेस्ट करके उनको जोर्ज पंचम की सेवा में लेके आओ तो श्री लोकमान इजिलक के पास जब पुलिस ऑफिसर पहुंचा अरेस्ट करने के लिए तो उन्होंने कहा कि मुझे अरेस्ट करने के लिए आप कानून बताओ किस कानून से आप मुझे अरेस्ट कर सकते तो पुलिस ने कहा आप राजा को नहीं मिलना चाहते तो उनने का ये कोई अफराज नहीं है ये कहीं भी किसी कानून की किताब में नहीं है उस समय तक हमारे देश में जो कानून की किताब चलती थी उसका नाव था IPC, Indian Penal Court, 1860 से ये चल गई थी तो उनने का IPC का कौन सा प्रोवीजर ने जिसका पर आप मुझे विरफ्तार कर रहे हैं तो पुलिस ओफीसर ने उत्तर हो गया वो चुपचाप वापस गया और जोर्ज पंचंड को कह दिया गया कि ये व्यक्ति इतना पक्का है कि ये जो तै कर लेगा वो ही करेगा ये आप से मिलेगा नहीं जोर्ज पंचंड बिना मिले वापस गया गया बिना मिले वापस से और भारत में उस समय कॉंग्रेस के अंदर यही एक तेजस्वी नेता थे श्री तिलग जिनोंने जोर्ज पंचंड से मिलने को मना कर थे बागी जो कॉंग्रेस के नेता थे मैंने नाम लिया रभिदनाट तैगौर थे विवेश शद्र बनर जी थे एक बोपाल खश्र गोखले थे यह सब जोर्ज पंचन को सलामी देखे आए तिलक नहीं गए लाला लाज पत्राई नहीं गए विपिन चाद पाल नहीं गए जोर्ज पंचन को तिलक का नहीं मिलना इत पानी के जहाद सलंगर तो जौर्ज पंचन ने कहा कि ऐसा कोई जक्ती भारत में है जो मुझे मिलने से मना कर सकता है और किसी कानून के आधार पर हम उसे अरेस्ट भी अभी नहीं कर सकते तो ऐसे जक्ती की मांग क्या है तो अंग्रेज गवर्णर दिल्ली ने उनको कहा कि उसकी सबसे तहली मांग है कि 1905 में जो कर्जन ने इवीजन ऑफ बंगाल एक्ट बनाया है बंगाल को इंदू मुसल्मान के आधार पर दोड़ दिया है ये जानून वापक लेना और बंगाल को तिर से एक करना तो जोर्ज पंचम ने गवर्णर को कहा कि ऐसे वीर बहादूर पराक्रवी व्यक्ति का थोड़ा तो संबान करो और ये बंगाल का बटवारा रख दिख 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 और भारत के इतिहाद में ये पहली और आखरी धटना है जब बंगाल को बटवारा करके अंग्रेजों न शे सान के बाद वापस फिर से एक गजिया और इस और वेस बंगाल फिर से एक होगा और लोगमा ने दिलग की इतनी जैजेकार पुरे देश में हुई उन्नी सो ग्यारे में जब बंगाल फिर से एक हो गया दिवीजन अफ बंगाल एक वातस हो गया तो सारे देश में लोगमान गिलक के स्वाधत समारू आयो जिस्टी है और एक एक समारू में पचास-पचास हजार लोग आते हैं उस यमादे में ये माइट नहीं होता था बिना माइट से उनको व्याथ्यां करना हो आप जला सोचिए पचास हजार की भीव आईवस्त साविर नागरिक लोगमान गिलक को सुनने के लिए कहीं खड़े हैं कैसे वो बोलें जो आखरी आदमी कर बात पहांचे तो वो संबव नहीं होता था तो श्री पिलक चिला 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 कर बोलें और दुश्परिणाम क्या हुआ 1911 से जब उनका ये स्वागत कमारो शुरू हुआ 1915 तख ये चलता रहा चार पास साथ चिला चिला कर बोलें के कारण उनके सारे टेंपड़े गल गए उनके लंग में इंफेक्शन आये क्योंकि माइक तो होता नहीं था गले में इंफेक्शन आया, लंग में इंफेक्शन है और वो इंफेक्शन इतना गंबीर था कि उसी में शरी लोक मामी दिलकी मरस्थे हुई 1915 ते लेकर 1920 तख वो कहीं जा नहीं सके बोल नहीं सके जा थोड़े भी बोलते से तो गज़े में दर्ड होता है थोड़े भी बोलते से तो लंग में पानी बहर जाता है और उस समय ट्रीsman भी नहीं था प्लूरिसी नाम की एक निमारी उनको होगे उसका कोई treatment नहीं था उसका एक ही treatment था कि वो कोई ठंडे प्रदेश में जाकर तोड़े दिन आराम करें लेकिन तिला कहा करते थे कि अगर ये जीवन में आराम किया तो सुराजी कैसे आये इतलिए उन्होंने अपने स्वास्थ को दुर्लक्ष लिया अपनी हेल्ज को कभी ध्याद नहीं लिया और उसी चकर में उसकी पत्री राति इंपरेशन रहती थी और उसकी म्रत्य हुई उसकी पत्री इसी जिंदा में पिटिला कभी स्वास्थ का ध्यान नहीं रखते लगातार प्रवास करते थे अब उस जमाने में प्रवास करने थे गाड़ी नहीं थे तो साइकल से प्रवाज करते हैं कभी साइकल नहीं होती थी तो बैल गारी में बैठके प्रवाज करते हैं कभी कभी बैल गारी नहीं नहीं तो घोड़े पर बैठके प्रवाज करते हैं और कुछ नहीं मिला तो पैदल पैदल प्रवाज कर तो प्रवाज बहुत किया व्याख बाद में उसी फंड को नाम दिया गया तिलक स्वराज फंड इतिहाग की उस्तके जब आप पढ़ेगे तो उसमें एक जगह चप्तर है तिलक स्वराज फंड ये लोगमाने तिलक को स्वागत समारों में जो दान मिलता था वो सारा उन्होंने एकठा किया था आप पूछेगे तिलक स्वराज फंड कितना था आज से लगबद 80-90 वर्ष पहले एक नाइंटी एर बिपोर तिलक स्वराज फंड 21 करोड रुपीज का था इंपतर वर्त को कोटी रिए इतना धन था आज के हिसाफ से अगर आज इसको जोड़ना चाहें तो इसमें 300 का मंटि रुपीज के बराबर तो तीन पॉमें 21 का गुणा कर ली है 6,300 करोड रुपीज श्री लोकमा ने को लगने इकठा किया इस देश में गूम गूम और वो फंड जब उन्होंने इकठा किया तो उस फंड से फिर परिनाम का जिया उन्होंने क्या काम में लगाया वो फंड उन और ब्लेड नहीं बनता था भारत श्री इस देश में शुगर नहीं बनती इस देश में शुगर बनाने का खाना फटी फंड में से लगा थे नियुत अवरे जबाने में अुस जमाने में आयरन और इस्टील के लिए कोई बड़ा प्रड़क्शन ότι नहीं था पिलक्रने बार शुरू करिए हम इंग्लेंड से स्टील नहीं करी दें तो ताटा जम्शेद जी ताटा ने श्री लोक्मान इस लग्ट के एक मात्य पर पूरा तिस्कों खड़ा कर दिया ताटा इस तील कम तुरू वो तिनक में खड़ी कर वाई है इस ते बजाज क्रूप को एक तिन पहनना है महीन तो आप उसके लिए मिल लगाईए तो जम्नलाल बजाज में तिलक के कहने पर पहली मिल लगाई कलकस्ता दाल्मियागी को बुलाया एक तिस और आप कुछ प्रड़क्शन में जाए डाल्मियागी ने का ठीक है हम भी भारत के ऐसे भारत में 72 जो बिग बिज प्रड़क्शन में श्री जिलक ने ये सब शुरू किया 1920 तक वो ये करते रहे और फर्स अगर 1922 को उसका स्वारिवास दाया गंबीर बीमारी थी प्लूनिती की लंग्स पूरे उसके खराब हो चुके थे ज्यादा बोलने के कारें गला खराब हो गया था उस समय उनकी म्रत म्रत्यू से थोड़ा दिन पहले उन्होंने अपने सब कारेकर्साओं को मुलाया उनको मालूम हो गया था कि अभी मुझे जाना ही पड़ेगा तो उन्होंने कहा कि देखो मेरी म्रत्यू होगी तो हाथ मैंसे कोई रोणा नहीं और कभी भी मेरे नाम पर आसु बहाना मैंने मेरे जित्टगी में कभी अंग्रेजों की गुलामी स्वीकार नहीं किये हैं तो आप भी मेरे पच्छिनों पर चलना आप भी अंग्रेजी गुलामी स्वीकार नहीं करते हैं बगवान आपको आगे भी स्वतंत्र बनाकर रखेगा मेरे आधर्शों का फूर नहीं करना कोई रोएगा नहीं मैं मरूंगा खुशी के साथ मुझे विला करना और उन्होंने बहुत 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 कि कहा जो पूरे जीवत का सबसे बड़ा सच है श्री तिलग ने बहुत कश्ट होता है ताई को भी होता है मक्क को भी होता है लेकिन व्रत्यूं महब सहज है बहुत आसान है इसलिए उस्ताव की तरह से इसको बनाना और यह हुआ एक अगस्त को सुबह जब उनकी अंतिम यात्रा निकली प्राण उनके पूरे हुए तो पूरा पुने शहर पूरा बंबई पूरा भारत खड़ो है तो अगस्तिम यात्रों पर इसको चितिकी नहीं है करो लो करो लोग उसमें शहर आई करो लोग और उनकी श्री तिलकी अंदिम यात्रा को भारत की सुराज यात्रा नहीं है कि यह हमारे देश्की सुराज पाथ है और उस तुराज यात्रा में उन्होंने वही तनकल दोह राए जो श्री तिलक उनको गड़पति आंदोलन के समय काल करते हैं ऐसे एक महानव्यक्ती ने इस देश में गड़पती की इस्थापना करेंगा। ऐसे एक महानव्यक्ती ने इस देश में अस्वराज जी की नीज इस्थापिस करेंगा। आप बहुत भागिशाली हैं कि मैंने आपके मंदल में आकर श्रीप तिलक का फोड़ों देखते। मुझे बहुत दुख होता है जब मैं गड़पती मंदलों में जाता हूँ, गड़पती की मूर्थी तो होती है, तिलक की मूर्थी दायद है। और उससे भी जादा दुख मुझे इस भाग का होता है, कि गड़पती मंदल वाले गड़पती की साफना करते हैं, और उसमें रहतें गंदे गंदे घटिया घटिया गाने बजाते हैं, जिनको श्रीप तिलक में कभी सुना नहीं सोचा भी है, हमें शर्म हैं, कि हम लोगप जो उन्होंने अपनी रख्तियों से थोड़े जिन पहले दिया था, जब बंगाल का पट्वारा सभाथ हो गया, तो पिलक भारत के बहुत सारे कारिकरता होपा इस पंदिन गुदाया था, और उसमें उन्होंने बहुत सारे प्रश्णों के उप्तर दिये थे, तो एक कारिक जब बंगाल के बट्वारे का विरुद क्यों किया, तो उन्होंने कहा कि अंग्रेजों ने हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बंगाल को बठा है, जर्ब के आधार पर अगर बट्वारा भारत में होगा और आगे चलेगा, तो ये भारत तो एक नहीं रहने वाला, और द करना पड़ा, तबी अंग्रेजों ने इस देश में एक ऐसा विश्वीज गो दिया, जिसका दुश्वर नाम हम आज तक भोग रहे हैं, वो विश्वीज या था, अंग्रेजों ने एक संस्था बना दी इस देश में, जिसका नाम है इंडियन मुसलिम लीग, बंगाल का ब संस्था को इतना विश्वर दिया, कि जो बंगाल का बटवारा उनना ने हिंदू मुसल्मान के आधार पर किया था, उस इंडियन मुसलिम लीग ने भारत का बटवारा हिंदू मुसल्मान के आधार पर कर देए, शिरी गिलाक अक्तर भी कहा करते थे, कि अगर अंग्रेज बंगाल का बटवारा करने में सखल हो गए, हिंदू मुसल्मान के आधार पर, तो एक दिन भारत का भी ये बटवारा कर देंगे, हिंदू मुसल्मान के आधार, ये उनको पसा चलता है, 1915 में उनको 1947 दिखाई देता, इतनी उनकी दूर ग्रश्टी पूट, तेलक्ति, वो मुसल्मान के आधार, इतनी उनको ने बंगाल बटवारे का विरोज किया, लेकिन श्री तिलक्ति मरत्यों के बाद, इस देश में ऐसा दुश्चक्र चला हूँ, कि गरम दलिके जितने भी बड़े मेसा थे, तिलक्ति उनके सबसे बड़े लीडर थे, श्री लाला लाज को आए, वो लाठी कांट में मारी गए, आप जानते हैं, 1927 में साइमन कमिशन का विरोज करते हैं, बगत्ति को 1931 में फासी हो गए, मदलबाल धिंगरा को 1909 में फासी हो गए, अरविन को गोश्चों सबसे बड़े नेता हो सकते थे, लोगमान निटिलक के बाद, क्योंकि लो कोई बचा नहीं बड़ा नेता, तो धीरे धीरे सारे गरम दल के नेताओं को अंग्रेजों के पुलिस 1931 में खतम हो गए, फिर उसके बाद, गांधी जी को एक बार किसी ने कहा कि देखिए, लोगमान निटिलक ने इतना बड़ा काम किया था इस देश में, अब आपको उन आपको अंग्रेजों की वस्तों का बहिश्कार ने ही करना है, बलबी अंग्रेजी भाशा का भी भाशिकार करना है. और उन्होंने अंग्रेजी भाशा के जो एक स्कूल भारत में चलते थे,underland,underland, उनके मुकाबले मरगी भाशा के इस्कूल शुरू किया. आपको मादू म पुरे में एक एजुकेशन सुसाइटी बनी देखन एजुकेशन सुसाइटी उसके संथाफ़कत द्यक्ष लोग मनें लगते। और देखन एजुकेशन सुसाइटी को ये काम दिया गया कि जादा से जादा इस्थानों पर अरधी भाशी इस्कूल होने चाहिए। करनाटक में उनका अवयान आया कि कर्णर भाशी इस्कूल होने चाहिए। उतर भारत में अवयान था इंदी भाशी इस्कूल होने चाहिए। तो भाशा के इस्तर पर स्वदेशी, भूशा के इस्तर पर स्वदेशी, बोजन के इस्तर पर स्वदेशी, वस्तुर के इस्तर पर स्वदेशी, ऐती पूरी तिलक की सल्पना थी, हर इस्तर पर स्वदेशी होना ही चाहिए तिलक इतने स्वदेशी के आज रही थे, कि कभी उन को अंदर देखें सिर्फ पर वही पगड़ी एक उनका जप्पा और दोती लंदन दें उसी को शाथी आप जानते हैं कि लंदन में ठंडी बहुत होती है दिसंबर जन्वरी फर्वरी माइनस 20 डिगरी सेंटीग्री सेंपरचर होता है फिर भी दोत्मानी तिलक दोती और अपन कि आपको ठंडी नहीं लगती तो उनका लेके ही जवाब होता था कि मेरे शरीद में स्वराज जी की इतनी अगनी जल रही है कि ठंडी कैसे लगती है और जब भी लोकमानी दिलक तो डोकने वाला कोई होता था लंदन में तो उनमें से सबसे पहले ज़क्ती होते थे श्री बिनायक दामोदर सावर कर उस समय लंदन में इसे और एक बहुत बड़ा इंडिया हाउस बनाया था बिनायक दामोदर सावर करके एक सहयोगी थे श्री श्याम जी क्रश्नवर्मा श्याम जी क्रश्नवर्मा बिनायक दामोदर सावर कर इन लोगों ने लंदन में फंड से तो बहुत सारी क्रांटिकारी रहते थे अब्यास करते थे और भारत में आकर क्या-क्या काम करना है उसके योजनाएं बनाया करते थे श्याम्विक रश्ण वर्मा लोकमान तिलक को कही बार कहते थे कि आपको लंदन में ठंड लग जाएगी हमें आपकी बहुत जरूरत है तो लोकमान तिलक वही उसकर देते थे कि स्वराजी की गर्वी है ठंड कैसे लगेगी है तो एक रिखती हमारे देश की राज़िदी के और जितने समय वो रहे इस देश में उन्होंने अगुत काम किये दो बड़े अख्वार जीवन बर वो निकालते रहे अपनी म्रस्तियों से एक अख्वार का नमना केसरी आप सभी जाते हैं वो बराटी में निकलता है केसरी अख्वार में ऐसे अगले लेख वो लिखा करते कि लोग पढ़ें तो उनके अंदर खूल जली ऐसी भाषा उसकी होती थी और बाहर के पहले अख्वारों में उसकी गिंती होती थी केसरी जो उस्तमें 53,000 बिखता था 53,000 उसका कॉपी बिखती थी और एक कॉपी को 10-12 लोग पढ़े हर दिन बाहर के सवा पांच लाग से ज एक अमिना ख्यांती जो उन्होंने शुरू की उसी का परिणाम था कि गांदी जी जैसे व्यक्ती को ये मानना पड़ा कि मेरी गलती से मैंने बोपाल क्रश्न गोकले को अपना गुरू बनाया था लेकिन अगर कि लग जीवित पौँ तो मैं कहना चाहता हूं कि अब मैं के घर गए था है मुंबई और गोपालकर्स्ट गोकले जी के बारे में सब लोग कहते थे गे अंग्रेज़ों का एजन्ट है यही शप्ति उन के बारे में बोले जाते हैius, वो हमेशा इसतरे के काम किया करते थे जिससे अंग्रेज़ों को सुविधा हो, भारत के अक्रांति मुझे भृतमेंने से गुरुमानता उनी साथ हुआ और 13 में जब उनोंने नमक सत्यागरे किया तो श्री लोगमान इन्टिलग के ही कारी करता गांधी जी के साथ विए जो गड़े शोट सम्में से निकले वंदकोटी इस्पकलक्ष कारीकरता गांधी जी के साथ थे क्योंकि लोकमाने चिलक ने मुर्थी उसे पहले अपने सभी कारिकर्साओं को कहा था कि मुझे भारत में ज्यादा किसी से उम्मीद नहीं है कि कोई कुछ करेगा देश के लिए लेकिन ये मोहंदाफ आदमी जो है ये जरूर कुछ कर सकता है देश के लिए कभी जरूर कपड़े तो इसको मदद करना बाकी किसी नेता के बारे में उनको भरोसा नहीं हुआ गांदी जी को 1937 में रियलाइजेशन हुआ उन्होंने एक खत लिखा है वो खत लोकमाने चिलक जी का जो घर है वहाँ पर आजकल एक म्यूदियम है एक इसमारक है वहाँ लिखा हुआ और वो खत में गांदी जी यही लिख रहे है कि मेरी गलती हुई जो मैंने गोपाल कश्र गोखले को अपना गुरू बनाया शिरी विदर कहीं भी हो आज से मैं उनको अपना गुरू मानता हूँ और यह realization गांदी जी को कम हुआ गांदी जी जब नमक सत्याग्रे के लिए एमदाबाद से लिखले पधियासरा करते हुए तो उनके कॉंग्रेस के जो सबसे भरोते मंद कारे करता थे उन्होंने गांदी जी का साथ छोड़ दिया गांदी जी को जिस पर सबसे रहला भरोता था पंधित जब लाल नहेरू उन्होंने गांदी जी का साथ छोड़ दिया गोपाल कर्शन गोफले तो सब जीबित नहीं थे लेकिन उनके परिवार के लोगा ने गांदी जी से किना रखर दिया और गांदी जी ने जब नमस तत्याद रहे के लिए एहमदाबाद आश्रम ठोड़ा तो मात्र बहत्तर कारिकरता उनके साथ थे Only 72 लेकिन वही गांदी जी जब नमस कानूं तोड़ने के लिए सूरत के पास पहुंचे तो बंदो कोटी इस पत्लक्ष कारिकरता उनके पीछे से ये वही लोग थे जो लोक्माने तिलक ने सही आरकिए और जब इसका समूद एखा गांदी जी ने तब गांदी जी जो कोई दम नहीं है जो दम है तो वो तिलक में है तिलक जी की मरत्यू के दख साल बाग की वो संगेशनिस्ता ताकत पर है कि उसमें बंदो कोटी पत्लक्ष कारिकरता है सभी जान्दी जी ने ये पत्ल लिखा और अपनी वेलिकी को उठा रहा और बाग में यही कारिकरता जो गणेश उस्तम में से निकले स्वधेश अंदोलन में से निकले इन्य कारिकरताओं की ताकत से गान्दी जी ने 1942 में भारत छोड़ो का नारा डिया है उनको भरोसा बहुत है और यह कारिकरताओं ने अंतिम दिंतर गांदी का साप मिर्ہाया बारत छोड़ो अंगोलन का जैसे ही कौल हुआ, गांडी जी गिरफतार हो गए, तारे बड़े मेता गिरफतार हो गए, तो ये कोटी दी फ्लाग जो कारिकर्टा थे उन्हों ने पेश रहे हैं, इन्होंने ही पूरा बारत छोड़ो अंगोलन चलाए है, और यही अंगोलन की ताकत थी कि 1945 तक आते आते बिटिश गवर्मेंट को स्वीकार करना पड़ा कि अब भारत से जाना ही पड़ेगा अब यहां रह नहीं सकते और यह कारिकरता कैसे कैसे काम करते थे यह जो स्वदेशी के अभयान के कारिकरता थे यह बिटिश आर्मी में जॉइन हो गए तो 1944-45 में बंबई में बिटिश नेवी में रिवोल्ट हो गया वा बगावत हो गया और उस रिवोल्ट का जुष्पर इनलम था कि बिटिश पार्लेमेंट पिर से किया कि अभी भारत में रहना हुष्टे तो देना में बगावत करा दी एज़ेस मदेशी के पक्तिया और शक्त अग्रेजों के दीया दूस्राइइन भारतम शुष्पट डबल गया पाकिस्तान अलग करा रही ज़िए हिसमें अंग्रेजों ने पूरी भूमिक्टा निभालि वे Cand Australia यहां से इंता व्यूकि आघ आपको सुनकर आशर होगा मुहम्मद अली जिन्ना जिसना भी पैसा खर्च किया वो सब अंग्रेजों ने डोनेशन से दिया और मुहम्मद अली जिन्ना का एक लेट एंड और राइट एंड बैन माना जाता था सोहरा वर्दी करके वो गलकता का बड़ नेता था सोहरा वर्दी जितना खर्चा किया वो सब अंग्रेजों के डोनेशन में दिया अंग्रेजों का एक अख़्वार निकलता था इस देश में जो अभी भी निकलता है उसका नाम थाधाईंस आफ इंडिया ये अंग्रेजों का अख्वार है आज भी है अंग्रेजी एक कंपनी है जिसका नाम है बैनेट अन्पूलमेन ये उसकी कंपनी का अख्वार है तब ही से निकलता है तो टाइमस ओफ इंडिया की ये पॉलिसी थी कि मुस्लिव लीग का मेता छोटी से छोटी सभाता आयोजन कर तो उसको बड़े से बड़ा कोट सब बना कर उसकी बड़ी नियूस बना कर टाइमस ओफ इंडिया की फ्रेंट पेज पर देगा कई बार ऐसी हथी आती है मौमद अली जिन्ना वो जुखाम हो गया खाती हो गई तो टाइमस ओफ इंडिया की फ्रेंट पेज की नियूस होती कि मुहमद अली जिन्ना मुसलिम लीग का नेता था, मुसल्मानों का नेता वो कभी नहीं बन पाया, मुसलिम लीग एक संग इठन था, उसका नेता था, मुसल्मानों ने उसे अपना नेता कभी नहीं माना, आप जानते हैं कारण क्या था, कारण सकते बड़ा ये था कि मुहमद अली जिन्ना रोज हंदी मास खाता है हंदी मास समस्थे पोर्क और मुसल्मान उसको अपना नेता मान नहीं सकते जो हंदी मास खा दूसरी समस्या थी कि मुहमद अली जिन्ना रोज शराब पीता था मुसल्मानों में शराब वर्जित है हंदी मांच वर्जित है शराब वर्जित है और तीतरा मुहमद अली जिन्ना का जो मुख्य धंदा था वो बियाज पर पैसे उठाने का धंदा था उसका मुसलिम धरम में इसको भी तुई काने को है इसलिए मुसल्मान उसको अपने नेता कभी नहीं मानते आपको सुनकर आशर होगा एक बार ये जिन्ना लाहोर में मुसल्मानों की एक सबामे चला गया तो मुसल्मानों में मंच पर चड़कर इसका मूँ काला कर दिया और एक गदेर पर बिठाकर उसका सरकस निकाला पूर लाहोर उसके बार हिम्मत नहीं पड़ी लाहोर जाने का अग्वारों में खूब छपा और जिन्ना को पूझा गया कि आपके मुसल्मानी आपको नेता नहीं मानते तो आप है किसके नेता तो धीरे से उसने का जो मैं तो अंग्रेजों का नेता हूँ अंग्रेजों का बनाया हुआ नहीं अब आप ज़र सोच सकते हैं जिसको मुसल्मानों ने नेता नहीं माना उस व्यक्ति की ताकत इतनी कैसे हो गई कि उसने पाकिस्तान बना दिया इस पेश कभी तो मन में ये विचार आएगा आपके बहुत दिन में ये सोचता रहा कि जो मुसल्मानों का नेता कभी हुआ नहीं दस लोगों ने जिन्दगी में कभी उसका भाशन सुना नहीं वो इतना काकत पर कहते हुआ कि उसमें भारत से एक अलग हिस्सा पाकिस्तान बना दिया बात ये है और सच्चा ही है जो मैं आपको बोल कर जाना चाहता हूँ और ये सच्चा ही सुनते से मैं किसी के दिल को दुखावा हो तो मैं छमाना था कि ये जो पाकिस्तान बना उसमें मुहम्मद अली जिन्ना की भूमिका इसनी बड़ी नहीं थी उससे ज़्यादा बड़ी भूमिका लेडी माउंट बेटन थी एडविना माउंट बेटन का नाम आप जानते नहीं जानते तो जान लीजिए वो भारत का अंतिम अंग्रेज अधिकारी जिसका नाम था Lewis Mountbeaten उसकी पस्मी थी Edwinna Mountbeaten यह पाकिस्तान बनाने का सबसे बड़ा कारण वो Edwinna थी आप जानते हैं वो क्या खेल खेला उतने Edwinna Mountbeaten लंटन के Harris College में पर्षी थी जिसमें यह जित बढ़ा ठמת और उसी College में बारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवारलाल नहरू भी पढ़ते थे Harris College में तीन लोग पढ़ते थे साथ में एकी क्लास में एकी क्लास में ध्यान देवा जिन्न, मुहम्मद अली पंडित जवारलाल नहरू और एडविना उस्तमें वो मौंट बेटन नहीं थे शादी उसकी बाद में हो तो एडविना, जिन्ना और नहरू एकी क्लास में पढ़ते थे और रिकॉर्ड और दस्तावेज बताते हैं कि एडविना से दोनों लगे हुए थे यह डॉकुमेंट बताते हैं और एडविना इतनी चालाट महिला थी कि दोनों को हेंट जिकरती थे इतनी चालाट एक को सबेरे मौर्णिंग में दूसरे को शाद दोनों को हेंट जिकरती और जिन्ना और नहरू का सबसे बड़ा जो जगड़ा होता था वो एडविना को लेकर थे यह जगड़ा नहरू जी की वकादत चली ना जिन्ना की वकादत चली दोनों बैरिस्टर थे उनको जिन्दगी में कभी कोई केस ही नहीं मिला लगड़ी थे कारण समझते हैं कारण बिलकुल इसपश्ट है कि केस उसको मिलता है जिसके जीतने की संभावना होती नहरू जी के बारे में सब जानते थे कि इसको कोई दम नहीं है जो जीत पाएगा एक बीके तो बकादत चली नहीं तो नहरू जी कॉंग्रेस में जोईन हो गए उनके पिताजी ने उनको कॉंग्रेस में डाल दिया पिताजी का सपना था कि मैं नहीं तो मेरा बेटा कोई न कोई दिन देश के बड़े पत्पर आना उसके लिए बुतिलाल नहरू ने एक पार्टी बनाई जिसका नाम था सुराज पार्टी और अंग्रेजों से उन्होंने तालबर करके इस देश में सरकार बनाने का टाम भी किया और उनका ये कैल्कुलेशन था बुतिलाल जी का कि एक नए एक दिन अंग्रेज भारत से जाईगे मेरी सुराज पार्टी और अंग्रेजों के बीच कोई समझोता हो जाए तो सत्ता का हस्तांतरा सुराज पार्टी को होगा और नेरु देश का पुराज लंप्री बने इस हिताफ से उन्होंने खेल खेला और उसी खेल में बोड़े दिनों में एड्मिना भी आ गई जब अंतिन समय आया लुइस माउंट बेटन को ब्रिटिल पार्टमें पे दे जा गया तो लुइस माउंट बेटन को भारत बेजने से पहले उसकी शादी एड्मिना के साथ करेंगे क्योंकि अंग्रेज खुफिया पुलिस थी उनको मानूं था कि नहरू और जिन्ना की वीकनेस क्या कमजोरी क्या अंग्रेजों की खुफिया पुलिस हर हिंदुस्तानी बड़े नेता पर नज़र रखती है तो अंग्रेजों की कुफिया पुलिस की रिपोर्ट के आदार पर एडविना को दे जा गया मौंट बेटन के साथ और मौंट बेटन को कहा गया कि तुम इसको दिखाने के लिए अपनी पत्नी सुईकार करो वैसे ये है नहीं तुमारी तो मौंट बेटन ने का ठीक है मैं मेरे देश के लिए इतना तो करी सकता हूँ तो उसको पत्नी के उप में वो लाया लेकिन कभी भी लुइस मौंट बेटन ने अपनी डायरी में लिखा है कि उसने एडविना के साथ कभी भी रात में विस्तर पर शेयर नहीं किया वो दूसरों को दिखाने के लिए पत्ती पत्नी थे लेकिन असलियत में नहीं थे और जैसे ही मौंट बेटन यहां भा गया तो एडविना को का गया कि अब तुम तुमारा खेश केलो तो एडविना ने एक दिन नहीं को बुलाया और अगले दिन जिनना को बुला और कहा कि ठीक है हम लंडन में जो किया करते हैं वो यहां भी हो तरगा तो नियमी तूख से नहीं जिनना ने एडविना के यहां जाना शुरू किया दारू पीना उसके साथ बैठ कर, शराब पीना उसके साथ बैठ कर, मिले पास कुछ फोटोग्रैप्स हैं, कभी मैं आपको दिखाऊंगा तो आप दंग रह जाएंगे नहरू जी एडविना के साथ बैठ कर शराब पी रहे है एडविना के साथ बैठ कर सिगरेट पी रहे है एडविना को किस कर रहे है चुम्बल ले रहे है उसके साथ डांस कर रहे है ऐसे मिरे पाथ साथ फोटोग्राफ तरवेट तो ये चलना शुरू हुआ खेंग, आप जानते हैं कि चरित्र सबसे कमजोर कड़ी होता है, किसी भी पुरुष्टे में अगर चरित्र से कोई गिरना शुरू हो जाए, तो उसकी अंतिन सीमा नहीं होती है कोई, वो कहा तक जाएगा, कोई नहीं जानता है हमारे भारत में एक पुरानी कहावत कहीं जाती है, और वो पुरानी कहावत है, if wealth is lost, nothing is lost आपका पैसा चला गया, तो चिंता मत करिये, फिर से आ जाए फिर दूसरी बात कहीं जाती है, if health is lost, something is lost आपका प्रास से चला गया, तो थोड़ा कुछ तो गया, लेकिन last sentence है but if character is lost, everything is lost चरित्र गया, तो सब चला गया, उसके बाद कुछ बचता नहीं, तो नहरु जी के साथ यही समस्या थे और जिन्ना के साथ ही यही समस्या थे, जिन्ना और नहरु चरित्र के इतने हलके आदमी थे कि जानते हुए भी कि वो दोनों एक ही हुरत से पते हुए हैं, वो आगे बढ़ते गए एडविना ने दोनों को इस्तेमाल करना शुरू किया, 3 जुलाई 1935 को नहरु जी एडविना से मिले गए, राब को उसने फोटोग्रैफ लिए, नहरु जी के बैड में फोटोग्रैफ लिए और वो फोटोग्रैस नहिरे जी गरानिया वहाया हैं जो आपकी क्या हैसियत होगी। और आपको जो सबसे आगे बढ़ने वाला व्यक्ति है महार्पमा गांधी उनकी क्या हालत हो तो नहरु जी ने एड़्विना को पूचा कि आके तुम चाहती क्या हो तो उसने का कि एक पेपर है उस पर आप साइन कर दीजिए तो नहरु जी ने का वो पेपर क्या है तो मुझलमान के आधार पर करना आप इसको साइन करते हैं तो नहरु जी ने कहा कि मेरी कॉंग्रेस मर्की कमेटी से पूच लेता हूं तो एड़्विना ने का इतना वक्त नहीं आदे रिखा है आप साइन करते हैं या कर यह फोटोग्रैप साइंस ओप इंडिया में छपते है नहरु जी सरेंडर हो गए राज को तीन बजे धर्ड जुनाई 1927 राज को तीन बजे उन्होंने भारत पाकिस्तान बढ़वारे के पेपर पर साइन के अगले दिन सवेरे उसने जिन्ना को बुला है और जिन्ना के साथ इसलिए यही खेरी से ला है उन्हों का मिस्ट जिन्न जिन्ना को भालुन नहीं था, वह बहुत शातिर हो जानि था है। हमारे भारत में इतिहास में आपने सुनाों की विश कन्या होगी थी चुर्झ कन्या एडव्य वहीब है। जिन्ना अपने टेंट के परशान है। क्योंकि जिन्ना का फोटो तो नहरूजी से भी जादा आप सब्सक्राम में आप अभी ने को in बहुत कर नहीं जादा कुछ की ज्यावरिक और रिकॉर्डिंग ओडे तो जिन्ना तो और भी परेशाद तो उसमें का नहीं नहीं यह फोटोग्रेफ्स रिलीज मत करिए तो उन्हें का ठीशे आप फेपर साइंड कर दीड़े तो जिन्ना ने कहा कि मैं तो मुसल्मानों का नेता ही नहीं हूँ तो निर्ट का हम बनाएंगे ना आपको चिंदा मत करिए हम बनाएंगे आपको मुसल्मानों करें तो चार जुलाई को शाम को करीं धाई तीन बजे जिन्ना से हस्ताक्षर लिए तीन जुलाई को सबेरे तीन बजे नहिरू जी से हस्ताक्षर लिए और वो अगले दिन अक्व इस बटवारे में अगर आप देखना चाहें कि विलेन कौन है तो आपको बिल्कुल साफ पिखाई देगा अगर मुझसे कोई पूछे तो पहला विलेन इस बटवारे में पंडिक जवारला नहरू दूसरा विलेन मौंपद अली जिन्ना और मैं पंडिक नहरू को पहला विलेन क्यों मानता हूँ मैं आपको इस दूसरी घटा बताता हूँ जो इतिहाद भी दरज नहीं है लिसे डॉकुमेंट्स में वो घटना घटित है डॉकुमेंट्स में उसका जिक्र है वो घटना क्या है गटना ये है कि भारत पाकिस्तान बटवारा हो गया जिन्ना के हस्ताक्षर और नहरू के हस्ताक्षर से थोड़े दिन के बाद गांदी जी को ये पता चला गांदी जी को पता चला तो गांदी जी ने अपना सिर पीटा आप में कोई शायद ये बाद नहीं चानता है गांदी जी को एक आदत थी और वो आदत ये थी कि वो अपने पर जब गुस्ता करते थे तो अपना सिर पीटते है, ऐसे करके, बहुत तेज मारते, भूसों से मारते थे, अपने को मारते जिस दिन गांडी जी का पबाचना के महरू ने बटवारे के पेपर्स पर हस्ताक्षर किये, उस दिन उन्होंने अपने को पीटा, और उन्होंने कहा कि अपने जिन्दा नहीं रहना जाए, क्योंकि मैंने जिसको आगे बढ़ाया, को इतना कमजोर निकलेगा, ये मुझे नही पाक्षर कर दिये हैं, लेकिन आप मुझे एक वचन दो, तो मैं मेरा एक एक एफिटेविट लगाने को तयार हूँ, और एटिना ने मेरे साथ जो ब्लैक्वेली सिया है, वो सब को बताने को तयार है, गांडी जीन ने पूछा क्या, उन्होंने कहा, कि मुझे बारस का प्र तो गांडी जी ने का, ठीक मैं विचार करना तुमारी मांच, अगले दिन नहों को बुला है, और नहों देखा कि देखो, जिनना तयार है, वो एफिडेविट देना चाहता है, एडविना ने कुछ ब्लैक्मेलिंग किया है, वो पूरे देश को बताना चाहता है, उसकी एक अफिस का चपरासी नहीं बनाता, कारकून नहीं बनाता, तो गांडी जी ने का, तुमको जिनना से इसकी दुष्मनी क्यों है, तुम दोनों साथ साथ पढ़े, लंदन में हैरेस कॉलेज में, तुमको स्कॉलर्शिप मिली, जिनना को स्कॉलर्शिप मिली, साथ में जिसी स् और नहीं जी जो दुश्मनी थी उसका कारण था एड बिना हो और कोई दूसरा कारण में था गांधी जी को बताया नहीं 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 जी ने कहा कि में तो प्रदान मंतरी तो क्या चपराती नहीं बना सकता तो गांदी जी ने कहा कि फिर क्या होगा देश का बटवारा तो उन्हें ने कहा कि ठीक है बटवारा हो जा मुझे उसमें कोई आपस्ती नहीं तो गांदी जी ने कहा कॉंग्रेस तो तयार नहीं है इसके लिए तो रहां का ठीक है कॉंग्रेस थोड़े दिन में तयार हो जाए ऐसे करके गांदी जी और नहिरू जी का वारत अलाब पूरा हुआ फिर गांदी जी ने कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुलाई पंद्रे उसमें सदक्षे थे उन पंद्रे सदक्षियों के सामने गांदी जी ने कहा कि भारत आजाब होगा लेकिन दुख है कि बटवारे के साथ कौन प्रदान मंतरी बने तो गांदी जी ने एक फॉर्मूला दिया कि कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी जिसको अपना अध्यक्ष चुनेगी वो भारत का प्रदान मंतरी होगा तो वोट डालने का काम किया गया कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में वोट दला 15 लोगों ने वोट डाला तो 13 लोगों का वोट सरदार दल्लवभाई पटेल के पक्ष में गया तेरे वोट पन्डित जभारलाव नहों के पक्ष में गया और एक व्यक्ती कांग्रिफ वर्किंग कमेटी में एपसेंट हो गया वोड डालने नहीं आये और जो व्यक्ती एपसेंट था जो अनुग्रे अराइन सिना नाम के एक व्यक्ती थे पक्ष horrज फे बेहार से तो एक वोट नहों को तेरे वोट पटेल को गांदी जी के फॉर्मूले के अधसार पटेल भारत के प्रधान मंत्री बने क्योंकि वर्किंग कमेटी ने अध्यक्ष चुना जब नहों जी को पता चला कि वो इलेक्शन में हार गए तो फिर गांदी जी के पास आए और उन्हों का समझोता होगा और पावर ट्रांसफर मुझे होगी क्योंकि अंग्रेजों ने पहले से ये तै किया हुआ और ये बात सही है ब्रिटिश पार्लिमेंट में ये तरह हो गया था कि भारत में कभी सप्ता का हथ पांतरन करना पड़े तो नहरू के हाथ में ही सप्ता देनी है क्योंकि विंसेंट चर्चिल और क्लेमेंट आर एटली जो दो बड़े लीडर के उस समय इंग्लेट के एटली प्राइम मिनिस्टर था चर्चिल लीडर ऑफ दा अपोजिशन था दोनों का ये मानना था कि ये नहरू अपना ही आत्मी है शरीर से दिखने में हिंदुस्तानी है आत्मा इसकी अंग्रेजों मादी है इसको सब्सक्ता दे दो तो बारत हमारे ही कब्जे में रहेगा ऐसा मानना था तो ब्रिटिश पार्लिमेंट में प्रस्ताव कर दिया था नहरू जी को उसकी जानकारी हो गई थी नहरू जी ने इस पर गांधी जी को ब्लैक मेल किया और कहा कि मैं अगर सब्सक्ता में नहीं आया तो कॉंग्रेज को तोड़ोंगा और अंग्रेजों ने घोशना की थी कि कॉंग्रेज अगर तूट भी गई तो नहरू बाली कॉंग्रेज को वो पावर ट्रांसफर करके बारत से चले जाई थी तब गांधी जी ने सरदार पद्की शपत कर वाई है तो गांधी जी ने कहा कि मैं प्रधानमंत्री पद्की शपत उसको नहीं करा सकता क्योंकि मेरा दिन अब उससे हट गया है यह जरूर है कि तुम मंद्री मंदल में आ जाओ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की कोस्ट पे रहो ताकि नहरू के ऊपर क रहन समारो हुआ गांधी जी उसमें नहीं गए गांधी जी नहीं गए गांधी जी उस समय बंगाज के गाउं में थे नुवा खाली यह गाउं अभी बंगला देश में चला गया तो नुवा खाली के गाउं में गांधी जी थे करीब करीब दिल्ली से यह 3700 किलो बीटर ही है था का हस्तान तरव हुआ है और जो गांडी जी बोलकर नहीं गए और वो उनके कहने में समझ में आता है वह कह देता हूं जांदी जी यह मानते थे कि गोरे अंग्रेजों की सब्सक्ता किसी काले अंग्रेज के हाथ में आई इसलिए वो सब्ता लिए समारोव में शामिल नहीं हुए और आप पिर जानते हैं इसे हाथ आपके लामने है जिन्ना अलग पाकिस्तान का बन गया ये बन गया एक घटना बीच में और होई थी वोगी में समझा दूआ तो तो समझ में आएगा नहरू जी का चरिप गांडी ज लिए परिशे दिया कि महमद अली जिन्ना का पर खिजिशन हूं और आपकेले में बात करना चाहते हैं तो गांडी जी उसको कमरे में लेके गए अंदर जो बातशीत गांडी जी ने की उन्हों ने कहा है देखो मेरी एक संकल गांदी जी ने डॉक्टर को कहा कि मेरी बाटी इसमें कोई तीसरा जरूर रहता है जो उसको नोट करता है लिखता है मैंने आपको क्या कहा? आपने मुझे क्या का? तो और रहे का वो कौन बेक्टी है? उनने का मेरा सेक्रेट नहीं प्यारे ला लró प्यारे लाल जी वहाए है शौट हैंड में लिखते जिस बाद में उसका टांस्क्रिप्शन करते तो डॉक्टर ने जो बताया गांदी जी को गांदी जी पुरिशान हो गए वो सुनके उन्होंने कहा कि मौहमद अली जिन्दा का मैं डॉक्टर हूं और यह जिन्दा बहुत जन्दी मरने वाला गांदी जी कि पूछा क्यों तो रह को सकता है दो तीन महीं जिन्दा ना रहें हैं कि दोक्टर को पूछा गांदीजी ने आप क्या चाहते हैं कि आप किसी तरह नहरू को समझा दो तीन महीं इन जिन्दा रहेगा इसको भारत का प्रधान मंत्री बना दो देश का बड़वारा तो नहीं हो रहा है तो गांदीज ने का कि तुम्हारी अग्वात में अगर सच्छा ही है तो मैं जरूर प्रयास करोगा फिर उन्होंने नहिरू को बुला है और कहां देखो नहिरू यह मर गया वाला है जादा दिन जिन्दा नहीं रहेगा इसको बोन टीवी हो गई है इसका डॉक्टर कहता है कि दो तीन महीने से जादा जिन्दा नहीं रहेगा तो क्यों अड़े हुए हो इसको प्रधान मंत्री बन जाने दो दो तीन महीने के बाद तुम बन जाना देश तो इस रहता है तब नहरू ने सिर्व वही वासे कि मैं जितना को मेरे ओफिस का चपराती नहीं बना सकता प्रधानमंसरी कैसे बनने नहीं तो नहरू की जिद और जिन्ना का ब्लैक मेलिंग ये दोनों मिलकर भारत का बढ़वारा कर गए और इसमें भारत फूटा भारत और पाकिस्तान दो अलड़ देश बने किसी सिद्धान्स के आधार पर नहीं कोई विचार के आधार पर नहीं सिर्फ प्रधानमंसरी पर की कुर्शी के खारे और मैं अभी सब लोगों को ये बोलता हूँ कि नहरू जी तो स्वर्वाती हो गए 1964 लेकिन उनकी आत्मा अब भारत के उन सब नेताओं में प्रवेश कर चुकी है जो पुर्शी के लिए कुछ भी करने चुकी है तो तो मर गए 27 महीं 1964 और आप मैंसे शाहिद कोई जानता है या नहीं नहरू जी की म्रत्यू बहुत ही दुखन थी उनको सबसे खराब वो बीमारी हुई थी जिसको सेक्सवल टांसमेटिड डिसीज का आजा STD आज का AIDS कैसे शेश दे STD उनको था और उनकी म्रत्यू के समय जिस डॉक्टर ने उनको एक्जामिन किया था वो बताता है कि नहरू जी का शरीर सड़ गया कीड़े पढ़ गय थे बहुत दुखत म्रत्यू थे नहरू जी की म्रत्यू के समय उनके परिवार की जो महिला उनके साथ में थी उसकी लिखी वोई डायरी में ये है कि नहरू जी के अंग सड़ गय थे शरीर के कीड़े पा गए थे उसमें इसलिए वो प्रदान्वंद्री पत्से छुट्टी लेकर दहरा दून गए थे छुट्टी बिताने के लिए लेकिन वहां से वापस नहीं आए तो वो तो चले गए पाकिस्तान बनवा गए इस देश में जिन्ना का क्या हुआ भारत पाकि छंग्लेवें जिन्ना परका के लिए जिसने बनाया वह पाकिस्तानियर के तुट्मों एस सब्सक्री सब्सक्राइवे רाइस में मुसलमान वहन जाएं और उनके लिए पाकिस्तान बनेगा वो यहां से गजए नहीं वह यहाँ है शिया हो, चाहे सुनने हो, वो भारत में ही है, वो पाकिस्तान गई दे और जिनोंने कमी पाकिस्तान माना नहीं, उनके सिर पर ये पाकिस्तान ठोग दिया गया वो अफ़ानिस्तान की सीमा पर रहने वाले जो बलूची रोग है ना उनके उबर जबर जबर जस्तियत हो दिया आज पाकिस्तान क्या है आप जान चले है सारा का सारा पाकिस्तान ऐसी समस्याँ से गिरा हुआ है जो उसके जनम से शुरू हुई और जनम से जो पमस्या शुरू होई जिन्दा के द्वारा उसी का दुश्परिनाम है कि आज तक उस देश में कभी लोगतंत्र नहीं रह पाया पजातंत्र नहीं रह पाया हमेशा किसी सहनिक ने उसका पाशन किया और आज भी आप जानते हैं परवेद मुशर्ण उनी सहनिकों का रूख है जो जिन्दा के द्वारा पल्लवित और खुशित है लेकिन जब भारत को एक बड़ नासूर दे गए और वो नासूर ये भारत के तीन गिलें एक जिन्दा, नहरू और एडविना ये तीन गिलें को मैं मानता हूँ बारत के बड़वारे के लिए दिन्दा इतिहाद के सारे डॉकुमेंट ये बड़ा से है और ये जो सब हो गया कहानी उस कहानी के बाद की अब कहानी ये है कि पाकिस्तान को चलाने वाले जो सेनिक साशक हुए उन्होंने ये प्रेकर रखा है कि बारत को एक नायुकिन वैसे ही तो होता है जैसे बारत में पाकिस्तान को तो आप जाते हैं 1971 में बारत के सेनिकों ने बंगला देश अलग करा गया और वो अलग हुआ उसका दर्द पाकिस्तान को है तो पाकिस्तान कहता है कि हमारा बंगला देश अलग हुआ तो अब हम भारत का जम्मू कश्मीर अलग करेगी। इसके लिए 71 के बाद से जिसने भी पाकिस्तानी शाषट हुए, सबने आतंकवाद जम्मू कश्मीर में होना चाहिए, अलगावाद जम्मू कश्मीर में बढ़ना चाहिए, उसके लिए काम किया है, धन्भी दिया है, और अपने स्पैनिक भी दिये है, और वो आतंकवाद और अलगावाद जो 72 से चाहटू है जम्मू कश्मीर में, वो आज इतना बड़ा नासूर है कि भारत के साथ हजार से जादा स्पैनिकों की व्रत्तियों हो चुकी है, या शहादत हो चुकी है, जम्मू कश्मीर को भारत में बनाई रखे, जम्मू कश्म मिदान में आपको नहीं मिलेगा, उस आर्टिकल के अधार पर जम्मू कश्मीर को एक देश का दर्जा दिया गया है, आप जानते हैं, भारत का सुप्रीन कोट कोई भी फैस्वा सुनाए, जम्मू कश्मीर में वो लागू नहीं होता, भारत की संसर्थ में कोई भी कानून बनाया जाए, वो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होता, हमारी संसर्थ जब कानून बनाती है, उस कानून का पहला पन्ना आप पर है, ड्रास्थ जिसको कहा जाता है, उसमें पहले ही वाक्य में लिखा जाता है, एकसेप इन जम्मू कश्मीर, ये कानून बनाया जा रहा है जम्मू कश्मीर को छोड़ कर हमारी संसत्त में आ जा जागी के बाद ऐसे हदारों कानून बगाए है जो आपके उपर लागू है मेरे उपर लागू है लेकिं जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं है वो कानून उनके कानूर उनकी संसत में, जिसको वो असेंबली कहते हैं, वहाँ बनते हैं, और आप जानते हैं, बहुत साल तक तो जम्मू कश्मीर के मुख्य मंत्री को सदरे दियासत बोला जाता था, माने जिसको हिंदी में प्रधान मंत्री कहते हैं, उनका घंडा अलग है, भारत का घ सब्सक्राइब चांज कर दो गळब का सब्सक्राइब पर हजारों करोड रुपए हर साल कर्चोंता है उसका हिसाथ किसी के पास नहीं है पिर हमने पाइनस मिनिस्टर को कहा तो फाइनस मिनिस्टर से उस्तर मिला कि जम्मु कश्मीर का हिसाथ बिल्ली में नहीं रखता जाता वो जम्मु कश्मीर में रखता जाता है फिर जम्मु कश्मीर को पत्र गया हमारा वहां से वापस आ गया कि यह हिसाथ हम किसी भी भारत मासी को बताने के लिए मजबूर नहीं मेरी चिक्टी मेरे पास अभी है वो मनते नहीं कि भारत का अंग है हम जबर्ज़ती कहते हैं कि ये भारत का अंग है पाकिस्तान वहां आतरवाजी बेचता रहता है फुरा पास करता रहता है उनके लिए पैसा उतलब दिकराता रहता है अब आप सोचेंगे कि पाकिस्तान में इसना दम है कि वो 60 सार से आतरवाजी उनकोंप भेच पैसा करश करके उसको चलाये लग सकता है तो आप सुचकर तध्यूप करेंगे पाकिस्तान की दम नेए ये सब करने की पाकिस्तान को ये सब करने के लिए अम्रीका उक्सा सरेता है अम्रीका है जो पाकिस्तान को पैसा बेज़ता है वो पाकिस्तान पैसा जम्मु कश्मीर में बेज़ता है और वो लश्करे तयबार, जैशे बहुंबल, हरकतुल अंसार, हिस्पुल, मुझाहिदीन जैसे खतरनाक संगतनों को पैसा मिलता है और वो काम करने वाला एक भी आतंतवदी म्ताम सब्सक्रां कर नहीं है वो तस तो कुछ सुछ पंद्रह धूधार सब्सक्राइए तूरों से करांटवाति लूत 750-まだ यहला दूसरे देशंस beginner संस्क्राइब पहसे पर काम करते हैं, हमारी कि विचित्र रहे जबू कश्मीर में एक संगेशन है जिसका नाम है पुर्यस कॉन्फरेंस यह छोटी छोटी भार्तियों का इस बड़ा समय है इस पूर्यस कॉन्फरेंस में एक आत्मी है उसका नाम है याक्तिन मलिक कभी आपने उसका चहरा अगर तीवी पर देखा हो तो इ जाबड मार दे तो जमीन पर तीन पढ़्टियां खाए इतना गम्जोर आत्मी है उसको भारत सरकार में सुपर हीरो बना रखता है क्यों भारत सरकार जब भी बाच्चीत करती है तो या तीन मलिक से बाच्चीत करती है और इस चक्र में अगवारों में नाम आता है टीवी जादा जाता है वो चर्चा अमेरिका तक जाती है तो या 가격ंतीले पैसा उसको देखुआ जाता है तो यृ-शित आप को पूछेंगे वक्या है या अमेरिका को चाहिए भारत का जो जम्हू कश्मीर नहीं इस बीदार मैं आपको सच बात पर एक ब पर दूजरे तो अमेरिका की योजना है कि चीन पर एक लिवाहतने परकिया। अजमान नहीं पाइगा अमेरिका बंदू चला रहा है पाकिस्तान के कंदे पर रखे और ये पंदूही क्रिम करिंगे सिस अहिए इक biggest भारत करे नहीं होच है, आप क्या करें, मैं आपको एक विणम-विवेदर करने आए, कि आप क्या कर सकते हैं। तो पूरी राजनी को सारे जेश्न पे खतम करने के लिए और जम्मु कश्मीर को सच में भारत में वापस लाने के लिए अगर आप कुछ कर सकते हैं, आप मैंसे जितने कि यहां खड़े हैं कभी भी जन्मु कश्मीर घूमने के लिए मत जाई है आप परिशान हो जाएंगे यह सुछा आप कहेंगे जी दुनिया का सबसे बड़ा स्वर्ग है दुनिया का सबसे खूब सुरत इस थान है हम जिंदगी बर पैसा कमाते हैं बचाते हैं जन्मु कश्म कश्मीर घूमने मत जाये मैं यह बाक पूरे दॉदु का चार बार प्रोबास करने के बात पह रहा हूं चार महीदे में जब मु कश्मीर में रहा मैने जेखा वो आप तो घृतने प idag से याधरियों पर और कर जब तो आपके ऊपर सबसे जाधा टैक्स जंबू कश्मीर की स सरकार में उनके आद्मी रेखे हुए आतन स्वादिया आप जानते हैं धोड़े दिन पहले हमारे भारत में जनु कश्मीर के एक आद्मी को फासी की सजा हुई है उसका नाव में अफ़ल गुरू ये कश्मीर का है और इसने भारत की संचत पर हमला करने का पूरा प्लैन बनाय हैं उस अफ़ल गुरू को बचाने वाले सरकार में बहुत बड़े बड़े दोग बैखे रहे हैं और थोड़े दिन पहले तक हमारे भारत में एक ऐसा माहू बनाया गया कि अफ़ल गुरू की जो फाइल है वो डॉक्टर एपीजे अब्दुलकराम ने रोक रखी है डॉक् घड़ें तो प्रश्णी नहीं है तो कहा है वो फाइल भारत सरकार के घर मंतराने में है घिसका मंतरी है शिदराज पाटिक उसके पाथ को साही है राश्रपती तक बेजी नहीं गए क्योंकि बेज़ती जाती साइन हो जाता हो फाथी हो जाती है तो अफ़ल गुरू को बचाने वाले लोग भारत के ग्रह मंत्रा लेवें ग्रह मंत्री की एथियत में है आप किस आतन को आपको कुछलना चाहते है इस देश में जरा सोचे मेरा कहना बहुत खुश है कि आतन को आदियों की मदद करने वाला ही अगर ग्रह मंत्री है इस देश का तो कौन से आतन को आद से आप लगना चाहते है इस देश शिवराज साटिल के पाथ फाहिल है अफजल गुरू की और वो फाहिल वो आगे बढ़ने नहीं देना है क्योंकि अफजल गुरू को फासी होगी और वो फासी होनी नहीं चाहिए क्यों? क्योंकि अफजल गुरू एक ऐसे सम्मू का सदक से है जो आतनकवाज के नाम पर भारत सरकार से पैसा लूट रहा है और जम्मू कश्वीर के नेताओं को बाच रहा है एक बहुत बड़ा कौकश और सिंडिकेट बना हुआ जिली सरकार से हजारों करोन रुपए जाता है जिसका कोई एकाउंटिंग नहीं है आप से का वो अब्दर गुरू जैसे लोगों के हाथ में ही पहुंचता है और वो फिर जम्मू कश्वीर के मुख्य मंत्री से लेकर समान दूसरे मंत्री और अधिकारियों में बढ़ता है वो सारा पैसा आसनकवाद रोगने के नाम पर जाता है और हम उसमें कैसे मदद करते हैं हम जम्मू कश्वीर भूमने चले जाते हैं गूमने में जितना पैसा आप भेच करके आते हैं वो जाने अंजाने आपका पैसा किसी ने किसी तरह आतें गवाजियों के हाथ ने पहुँच जाए क्योंकि सरकार ना उनके लोग पैसे मैंने इस परी सोचा कि आर्वी जब युद्ध लड़ती है तो उसका पहला टार्गेट होता है कि दुश्मन की सप्लाई लाइन काटो तब युद्ध जीत से तो मेरे मन में आया कि जम्मू कश्मीर को जो सप्लाई लाइन है एक तो सरकार की है और दूसरे आप जैसे लोगों की है जो हर साल जूद मैं के महीने में गूमने के नाम पर वहां जाते है हजारों करोर खर्च करके आते है वो पैता उनको मिलता है और वो पैसे से उनका आतन को बात पलता है मेरा ऐसा मानना है कि बारती जम्मू कश्मीर को प्रभात करना अगर बंद कर दे एक दो साल के लिए ही बंद कर दे तो समाज में जो पैसा वहां पहुच रहा है वो बंद हो जाएगा जम्मू कश्मीर जख मार के हिंदुस्तान जब आपस आजाए क्योंकि उनकी दम नहीं है आप पैसा देना बज़ कर दो और ये सबी संबब है जब आप जम्मू कश्मीर में घूमने के लिए जाना पर दो कर दे हर साल लाकों करोरो हिंदुस्तानी वहां जा रहे है और वहां एक बड़ा मंदिर है वैश्नु देवी का वहां बथा पेक कर आ रहे है करोरो उपिया उस मंदिर को दान में जा रहा है और वो वैश्नु देवी जी का श्राइन बोड़ है वह पता नहीं कहा पैता खरच कर रहा आपको पुछ मालंक है मेरी आपको भिनंती है माता जी की पूजा करनए है दुपना माता की दो हुब्ली में भी है Um लगत्र हो तो बहुरों चॉब चार कि's ह Wilson कि अ उप स्भूबारों कि सुन्फी में ह草कery अब्टी नागुठ एक ताथ ये रेलायम करते हैं कि हम जम्मु कशमीर तक नहीं जाएंगे जब तक ये आतिम्पराद खतब नहीं होता मैं आपको गारंडी देता हूं एक पाल जादा नहीं आतक्राइब हो जाता है ये तो बेडिया आपके मिलती है और दूसरी एक मिलती है अभी जानते हैं जब्व कश्मीर में इस नया थेल शुरू हुआ है पश्मीर के बैसे हजार जामो कश्मीर के लिए शुरू कश्मीर के लिए रिए खाल जम्रू कश्मीर के लोग आता है और यहां बेच कर जाते हैं, आपका पैसा वहां पहुंचता है, तो जम्मू कश्मीर से अगर कोई आया हुआ है, तो हाथ जोड़कर उसको बिंती करिए, कि हम तुम्हारा शौन अब तक नहीं खरीच सकते, जब तक कि जम्मू कश्मीर भोशना ना करें, कि हम भारत के अबिन हम नहीं खरीच सकते, बात खतम हो गए, तो उनका सामान यहां विकना बंद हो जाए, आप लोग जो करोड़ों की संख्या में हर साल जम्मू और कश्मीर गावे, वहां जाना बंद कर दीजिए, आतनकवाद की समस्या हल हो जाएगी, क्योंकि आतनकवाद की समस्या कराव के पुलिस उपीसर्स ने कहना शूरूँ किया, यह आना बंद रू, अमरज़च के बंदर में मच्छा टेकना बंद रू गुर्धवारे में और तमाम ज़े जाना बंद कर दो, वारत वासियों ने जाना बंद कर दिया, पंजाब पूरा सूना हो गया, आतनकवादिय तो पंजाब का अत्रमाद इस चरह से हद रूदा जुम्मू में भी हो जाएगा कश्मीर नदीगू और एक वारत का एक नासूर हमेशा के लिए खतम हो जाए और एक जोदी आगरी विलन्ति आपको मैं करना चाहाँ है विलन्ति ये है कि जम्मू कश्मीर पाकिस्तान तो नहीं अमेरिका को चाहिए इसको ध्यान रखे इसका माने अमेरिका से साफधान रहने की जरूरत है अभी भारत का पुदान नंफरी और अमेरिका की दोस्ती बढ़ रही है आज का अग्वार अगर आप उठाकर लेखे है तो बारत के पुदान नंफरी ने इंडिरेक्ट लिए कहा है कि मेरी सरकार गिरे तो गिर जाए मैं दोस्ती अमेरिका के साथ नहीं चोगो आप जानते हैं सरकार चलाने वाली जो लेफ्ट पार्टीज है उन्होंने धमकी दे दिये कि अमेरिका के साथ परमाणों करार पर आपने बात आगे की हम समस्तन वापस लेगे सरकार गिरेगी तो पर्दान गंतरी ने आज कहा repo दिया, सरकार गिले तो गिले, हम अमेरिका से दोस्ती नहीं तोडेगे, मा papranum समझ investigators हम Canada के साहथ करेगे, यह aamerikas papranumπα्भ Luigi que known के नाम पर हमारा हाथ पकड रहा है, थोड़िय का यह गंदना, पकड़ लेगा, क्योंकि अमेरिका का चरिस्त्री ही यही है जिसे अमेरिका ने दोस्ती की है उसी को बरबाद की है आपको मालू मैं सब्सक्राम हुसैन 1980 में अमेरिका का दोस्त था और सब्सक्राम हुसैन को इश्राग का राश्रोपती अमेरिका ने बनवाया और वही खत्ताम हुसेंद को अमेरिका ने मरवाया, वो अभी हमारी आपके साथ है, एक छोटा सा देश है वियत नाम, वियत नाम अमेरिका का दोस्त था 1960 में, फिर 1970 के आत्पा जिसी वियत नाम को अमेरिका ने बं गिवारे और बर्बास कर दिया उसके, तो अमेरिका की दोस दोस्ती नहीं की जाती है, कोबरा साथ है, उससे दोस्ती नहीं होता है, दूरी रहना अच्छा है, कोबरा साथ से भी ज्यादा खतरनाक रसल स्वाइपर और करेट होता है, उससे दोस्ती नहीं होती है, पता नहीं कब पलेक बार कर दे और आप खतम हो जाए, इसलिए खतरन ज IIположों से दूर रहना है अच्छा होता है ूधसे दोस्ती अच्छी में अभरत के अच्छी में तो आप बूलेगे इसके लिए हम क्या कर छेह आप सकते हैं हो यह के अमेरिका के लिए सप्लाई लाइन भारत से बनी हुई है उसको भी तोड़ दूआ क्योंकि यहां से पैसा अमेरिका जा रहा है अमेरिका पाकिस्तान को दे रहा है पाकिस्तान जम्नु कश्मीर के आतंक वाजियों को दे रहा है वो आतंक वाजी हमारे पिर दर रुखा जा रहा है आप बोलेंगे जी ये पैसा अमेरिका कैसे जा रहा है भारत में अमेरिका की साड़े चार हजार कंपनिया धंदा कर रही है प्रेप्सी को लागो का बोला पॉल गेट, फामुले, प्रॉक्टरिंग, गेंबुल, रेकिज़ेंट, पॉल्बें, जॉंसरें, जॉंसर, एकी साड आतनकवादियों को, और आतनकवादी उस पैसे से हमारा सेंदर दो, तो ये पैसा अमेरिका जाना पत कर दो, क्या करना इसके लिए, इसके लिए वो ही करना ही, जो लोगमाने जिलक का सूत्र था, 1905 में लोगमाने जिलक में का कि स्वराजी चाहिए, तो अंग्रेजी माल व पूरसिकोला, कोका कोला, ये अमेरिका का है, कॉल्यके, क्लोद अप, कर्च available, सिभाका, और अन्थ ये अमेरिका का है, बहुत सारे परदेशी अमेरिका के साथ़ून हमारे घर में है, शैमपू हमारे घर में हैं, उनका बनाय हुआँ शडपेंड, नाईक्ली, एडिडा, स चश्मा अमेरिका का है बहुत सारे सामान हमारे घर में हैं यह सब खरीदना बन कर दो आज और सच में गापती उत्ता के लिए आप अपने को अधिकारी तरह से अंग्रेजी और अमेरिकी सामानों की होली जला दो आग लगा दो तो रुपा निकलक का अशिरवाद आपको भी बिल जया है और आगे से वो खरीद ना बरुबर दो आप बोलोगे माहिती कैसे मेलेगी क्या वस्तू अमेरिका की है क्या भारत की है हमारे आदादी बचाओं अंदुलन की तरह से पत्रक बनाया गया है कंड़ में है मराधी में ह हें हिंदी में है वो बबत्रक आप ल हाल पियोंगी कुछ नहीं मिलता तो शुद्द बीड़ीर कॉड़ीरी करणा क्रिक पेसिकोच पूरीरी अई से ही कॉलिकेट क्लोजड घ्रप ऴैक्सुनसी उपन्जड जाक्सी उपन्जड लाइपकोऑबतो लाइफ वाइलर्स लिलर रैक्सुना उपन्जड श्राइश है उपन्जड दिती मेंसूर संदर्ट, चंदरिका, मेडिमिक, स्वदेशी सोब है, उसको प्योकर, बूट और चपल, जो भी है, वो हुबली के किसी कारीगर से खरीदो, जो हाथ से बनाता है, बाटा कंपनी का कभी मत खरीदो ये अमेरिकन, बाटा, बेस्प, एडिगा, प्यूमा, ये सब अमेरिका है, जास्ती से जास्ती अमेरिकन मस्तू वहिश्पा, ये अगर आपने किया, रैडे लक्षपोती रुपए देश को लाब होता है, और अगर अमेरिका को ये धन नहीं बिलेगा, वो पाकिस्तान को नहीं दे सकता, पाकिस्तान को धन नहीं बिलेगा, उसकी अच्छी बात करते हैं। वो कहते हैं कि भारत की कोई भी समस्या के समाधान में अगर भारत भात की शामिल नहीं है तो वो सब भारत की समस्या का हिस्ता है। उसके लिए हमें मदद करेंगे। तो हम समस्या के समाधान के रूप में अपने जीवन से अमरी की चीज़ वस्तों का वहिश्कार करें। जरूरत नहीं है तो ऐसा एक अव्यान पूरे देश में चले जो श्री तिलत ने चलाया उनीस तो पांच में वो दो हजारा साथ मर्फे चले ऐसी भावला के साथ में यह सब कहने आए। आप कहेंगे जी अमरी की टॉलिगेट क्लोट अप और उनका पेप्सी कोग तो हम आसानी से वहिश्कार कर सकते। लेकिन अमरी की दॉलाओं का वहिश्कार कैसे जाती। बहुत लोग कहते हैं कि अमरी की दॉलाओं नहीं खाएंगे, हम तो मर जाएंगे, कैंसर से, डाइबिटीज से, हर्टकेक्स से। मैं आपको निवेदर ये करने आया, कि आप सारी अमरी की अंग्रेजी दॉलाओं खाना बंद कर दो, आपको कोई भी बीमारी नहीं मार सकती। आपके भर में, आपके रसोई में, आपके किचिन में इतनी अच्छी रवाएं उप्योंड आक करके वीमारी से बचत बचते। हमारे घर में हैं एक सोरेकाई है, सोरेकाई रस, मराधी में उसको कहते हैं दूदी भोपरा, दूदी भोपरे का रस पीना शुरू तर दो, तीन महीने के बाद आपको हरचपह की लीलारी कतम होजा, बारत में योग और करणायाम सिकाने वादे तन्त है, स्वामी रांदे, ती इसके लिए कोई डॉक्टर के पार जाने की जरुरत नहीं रूदी बोपड़े का रश्चा लूपर दूधर आप बुलोंगे जी डाइबिटीज के लिए क्या डाइबिटीज के लिए बहुत अच्छी आउशद है मेंके पीछ और त्रिफल आचूर दोनों मिक्स करके सुबह खाली खाना शुरू करो तीम में डाइबिटीज में इंसुलिल लेना ही नहीं पड़ेगा आप बोलते हैं जो जोईंस में पेन हैं इसके लिए क्या दवा है इसके लिए सबसे अच्छी दवा है सुननत नीरू सभी घर में सुननत नीरू गंद चंबच बेवी आपने हुश प्योग करना शुरू किया मूर्त इंगलान अंतर सभी जॉइंस में इसके हो जाएगा और ये पंद्रे वर्थ का मेरा तजब्बा है दोंगों बोलना पंद्रे साहल से मैं ये एक्स्परिमेंट करना हूँ नैंतिय बीच पर प्रिफला चुम पर सुननत नीरू पर सोरे अधवत तेंग्ड रोग कमाप्त वर्ने का ताधत हमारे किचिन में हैं घर में हैं और शदीर आवश्यक्ता नहीं है माईतियों ही जो और आपके सबसे खराब रोग कैंसर का भी रोग आप ठीक कर सकते हैं जो देशी गाय होती है ना स्वदेशी गाय बारतिय गाय इसका नहीं है और हर्ष रस हर्शन टर्मे trivia जो तरजाब कर आए उसको पीस कर चक्ति बनाकर बारत निकाला इसमें जिनतुक्त करके लेने लग सैंसर को और रह रहा है केंसर को हमारे जाम हीं ने हैं अस्कान में हैं बड़े बड़े ब्न ऑलए आप सिर्स ले लिए अब बहुत लोग करते हैं आप में तो सब पढ़ाए हमको तो माहिती नहीं है मैंने यह सब जन्द पढ़ने के बाद कुछ छोटे-छोटे कुस्तक बनाए एक बनाया प्रदेशी भारतिये सारे से बहुत कुस्तक हैं यहां पर अमरी कारिकर्सां के चाहत हैं आप चाहें तो दे सकते हैं इन पुस्तकों में बंद नूर नलवत तेंट रोज समाप्त करने का महिती हैं काय के मूते से मैंतिय बीच से बदरी का ही रख कुंबड का ही रख सोच्टे का ही रख और जो मैं आपको दूसरी महिती दे रहा है श्री दिलक के बारे में स्वधेशी आंगलन के उसकी भी पुस्तक है स्वधेशी मत्तु भारतियत है कंदर में आप ले दीजिए उस तक को मेरा कॉपी राइट नहीं है सब को कॉपी करने का राइट है आपको अच्छी लगे आपके नाम से प्रकाशिक करिए हंड़ी हंड़ी नगर नगर पचार करिए देश का काम होगा मैं ये देश के लिए कर राइट आपको ये बिनिल्पी करने आप और ये जो ब्याक्यान मैंने दिया उपरनिया दिया बार बार अगर सुनना चाहे तो इसका कैसे है सीटी है वो भी ले सकते हैं कापी करकर के दूसरों को दे सकते हैं मैं चाहता हूँ कि जो माहिती मैंने आ हमारा सार्फंड हो जाए गर्वति उस्तव का सकता है कि जैसे आजादी और स्वराज के लाने के लिए गद्वत उपयोग नाया गया। ऐसे इस स्वराज्य बचाने के लिए ये गणपती उस्तफा उप्रियों को यही भावना से मैं आया आपने बड़े ध्यान से सुना में आवारी हूं और खड़े रहकर मेरा वक्त भी लगपत दो ठाई गंटे आपने सुना इसके लिए और भी आवारी हूं आप यहां से करेंगे और अमरीकी वस्तुएं जो हमारे पेंप्लेट में आप यह पेंप्लेट ले जाएए इनको ध्यान में रटकर ही अपने घर्थी वस्तुएं लाएंगे तो श्री सिलक्ति आत्मा को सच्छी शर्दाजली हम दे सकेंगे ऐता बोलते हुए आप सभी को आभार बहुत करेंप करेंपलेट में अभ पर्ण केंपल दे सकेंगे प्यान में रूंट कर प्यान में आपको आवार दρέका करो बहुत।